इस सभा के अध्यक्ष आदर्णिय श्री शास्त्री जी, मेरे सहियोगी श्री केतन भाई, राजकुमर भाई बरडिया, संदीव वैद्य और यहां की पशुधन बचाओ समीती के सभी माननिय संभाननिय सहियोगियो मैं आपके शहर सोलापूर के लिए नया नहीं हूँ बहुत बार मैं यहां पर आया हूँ, लेकिन आज आपसे एक विशे संदर्व में संभाद करने आया हूँ मैं महात्मा गांदी के गाउं से महात्मा गांदी का संदेश लेकर आया हूँ मात्मा गांधी का गाउं सेवा ग्राम है वर्धा जिले में मैं वहीं रहता हूँ गांधी जी का आश्रम मेरा निवास इस्थान है वहां से एक संदेश लेकर विशेश संदर में आया हूँ वो संदेश ये है कि जब आजादी मिलने का समय तय हो गया और अंग्रेजों ने ये घोशना कर दी कि वो भारत छोड़कर चले जाएंगे तो उसी समय एक अंग्रेज अधिकारी जो भारत का सबसे प्रमुख व्यक्ति था जिसका नाम था मौंट बेटन उसने गांधी जी को एक मुलाकात लिया बेट किया ये घटना है सन 1946 की और महीना था दिसंबर का गांधी जी को मौंट बेटन ने एक प्रशन पूछा बहुत गंभीर प्रशन था उसने कहा कि बापू अभी भारत आजाद हो जाएगा अंग्रेज भारत छोड़कर चले जाएंगे तो आपके मन में सबसे पहला कौन सा काम है जो आप करेंगे भारत पे अंग्रेजों के जाने के बाद अंग्रेजों की सरकार चली जाने के बाद आप कौन सा ऐसा काम है जो सबसे पहले करना पसंद करेंगे मान लो कि हम सब चले गए अंग्रेज अब आप बताएं कि क्या करेंगे राजकारण ठीक करेंगे अर्थ व्यवस्था ठीक करेंगे भारत के नेताओं को जो नैतिक रूप से कमजोर हैं उनको दुरुस्त करेंगे सिक्षा व्यवस्था ठीक करेंगे शेती व्यवस्था में काम करेंगे क्या करेंगे सबसे पहले गांदी जी ने बहुत सुन्दर उत्तर दिया उन्होंने कहा कि तुमारी सरकार जाने के बाद मैं कलम की पहली नौक से भारत के सब कतल खाने बंद कराऊंगा सबसे पहले माउंट वेटन को बहुत आश्यर हुआ उसको आश्यर ये हुआ कि ये क्या उत्तर दिया है इन्होंने उसको अपेक्षा नहीं थी कि ऐसा उत्तर गांदी जी से मिलेगा उसने फिर प्रश्न किया बापू कतल खानों की जो समस्या है भारत में इससे भी जादा बड़ी कई समस्या है गरीबी की है, बेरोजगारी की है, भुखमरी की है भारत देश में उस जमाने में आप जानते हैं हिंदू मुसल्मानों के दंगे हो रहे थे वो एक बड़ी समस्या है, सामप्रदा इक्ता की समस्या है तो आप इतनी बड़ी बड़ी समस्याओं को छोड़कर और संभावना उस समय ये हो गई थी क्योंकि पाकिस्तान बनेगा ये लगबग तै हो गया था लेकिन गांधी जी ने उसे सुईकार नहीं किया था और गांधी जी ने घोश्रा कर रखी थी कि εगर पाकिस्तान बनेगा तो मेरी लाश पर बनेगा मानि मैं पहले मरूंगा बाद में पाकिस्तान बनेगा तो माउंट बेटेन ने फिर प्रश्न दोहराया आपना कि इतनी बड़ी-बड़ी समस्याएं भारत में हैं उनको छोड़कर आप ये कतल खाने बंद कराएंगे ये तो बहुत छोटी सी समस्या है गांदी जी ने उससे भी बड़ा उत्तर दिया उन्होंने का देखो माउंट बेटेन मेरे लिए भारत में कतल खानों का चलना सबसे बड़ी समस्या है और अगर अंग्रेज ये कहें अंग्रेजों के लिए वो कह रहे हैं कि अगर अंग्रेज ये कहें कि भारत की आजादी और कतल खानों के बंद होने के दोनों मैंसे गांदी जी कोई चुनाओ करें तो माने अंग्रेज अगर मुझको ये कहें कि या तो भारत की आजादी ले लो या कतल खाने बंद करा दो तो मेरा चुनाव होगा कि कतल खाने पहले बंद होने चाहिए आजादी बाद में आ जाएगी फिर मांट बेटन ने आखरी बार एक और बाद पूछ लिया कि आपको ऐसा लगता है कि अब आपो ये कतल खानों के बंद हो जाने से भारत की सब समस्याओं का समाधान हो जाएगा तो गांदी जी ने कहा देखो सब समस्याओं का समाधान नहीं हो जाएगा ये मैं जानता हूँ लेकिन कतल खानों के बंद होने से सारी समस्याओं के समाधान का रास्ता खुल जाएगा और जब तक ये कतल खाने चलेंगे भारत की किसी भी समस्या का समाधान नहीं होने वाला ये बात गांदी जी और मांट बेटन के बीच की है बाद में मांग बेटन ने कहा ये मैं वरत पत्र में देदू छापने के लिए गांदी जीने का देदो और भारत से अच्छा है लंदन में देदो तो लंदन के कई अखवारों में गांदी जी की ये मुलाकात छपी बाद में गांदी जी को इंटर्वियू लेने के लिए और भी बहुत सारे लोग आए लंदन से और कई कई तरह के सवाल उन्होंने गांदी जी को पूछे सबका उन्होंने एक ही जवाब दिया कि अगर मुझे आजादी और पशूओं की रक्षा में से कुछ चुनना पड़े तो मैं पशूओं की रक्षा को पहले चुनूँगा आजादी तो बाद में आती रहेगी क्योंकि आजादी तो हमें उसी दिन मिल जाएगी जिस दिन हमने हमारे पशों को बचाने का काम शुरू कर देना इस तरह की बात कहने वाले महात्मा गांदी अब इस देश में जीवित नहीं है लेकिन हम हिंदुस्तानी मानते हैं कि उनकी आत्मा को हम कोई सची श्रद्धान जली दें तो उनके इस बात को याद करें कि गांदी जी के जाने के बाद क्या हुआ इस देश में जो महात्मा गांदी कहते थे कि कलम की एक नौक से मैं सारे कतल खाने बंद करा दूँगा वो महात्मा गांदी के विचार का क्या हुआ इस देश में गांदी जी 30 जनवरी 1948 को चले गए उनकी हत्या हो गई उसके बाद क्या हो गया इस देश में उसके बाद इस देश में हो ये गया कि गांदी जी के मरने के साथ ही उनका विचार भी मार डाला गया मर नहीं गया मार डाला गया गांदी जी को सिर्फ फोटो में जिन्दा रखा है विचार के इस तर पर उनको वो संपून दफन कर दिया गया है उनका एक भी विचार भारत देश की सरकारों ने पिछले 69 वर्षों में माना नहीं दो को छोड़ कर एक सरकार थी श्री लाल बहादुर शास्त्री के और दूसरी थी श्री मुरार जी देसाई के श्री लाल बहादुर शास्त्री की सरकार ने जरूर गांदी जी के विचार पर आधारित नीतियां बनाई थी और कारिकरम भी किये थे और दूसरे एक प्रधान मंतरी श्री मुरार जी देसाई जिनोंने गांदी जी से ही दीक्षा ली थी वो गांदी जी के ही शुष्ष थे और बाद में सायोग से इस देश के 1977 में प्रधान मंतरी बने थे वो ऐसे ही बात करते थे जैसे गांदी जी करते थे आपको मालू है मुरार जी देशाई ने गांदी जी से दीक्षा लेने के बाद एक कसम खाई थी कि मैं कभी भारत में किसी ऐसे constitutional post पर आया तो आपकी इक्षा के अनुरूप सबसे पहले शराब बंदी करूँगा और आप जानते हैं श्री मुरार जी देशाई ने गुजरात में संपूर शराब बंदी लागू कराई थी उनका दूसरा कदम था कि भारत में शराब बंदी होनी चाहिए लेकिन वो हो पाता तब तक उनकी सरकार गिरा दी गई लेकिन उन्होंने एक कदम उठाया गुजरात में शराब बंदी कराई वो आज तक लागू है और उस शराब बंदी के प्रशन पर बहुत सारे राज्यों में समय समय पर आंदोलन हुए हैं और उन्होंने समय समय पर कई बार सफलताएं पाई हैं आंडर प्रदेश में हुआ, हरियाणा में हुआ, महराश्mun में विधर्ब में बहुत हुआ, अनेक अनेक बार अनेक अनेक जगे हुआ दूसरा गांधी जी के विचारों पर आधारेत श्री मुरारजी देशाई ने एक काम और किया गांदी जी कहते थे भारत को स्वदेशी स्वावलंबन की रास्ते पर आगे बढ़ना चाहिए मुराजी देसाई पहले प्रधान मंत्री थे जिनने विदेशी कमपनियों पर सबसे पहले पाबंदी लगई उन्होंने का हमें विदेशी कमपनिया नहीं चाहिए आपको याद होगा कोका कोला पर पाबंदी लगाने वाले वो भारत के पहले और आखरी प्रधान मंत्री थे 1977 में कोका कोला को नोटिस देकर हिंदुस्तान से भगाने वाले वो पहले और आखरी प्रधान मंत्री थे क्योंकि उनके बाद किसी प्रधान मंत्री में हिम्मत नहीं हुई जो कोका कोला को इस देश से भगा सके बाकी प्रधान मंत्रियों ने दर्वाजा खोल कर उसको बुलाया जरूर लेकिन मुरार जी देशाई ने भगाया ऐसे ही एक प्रधानमंत्री श्री लाल बहादुर शास्त्री जो प्रधानमंत्री बनते ही गांधी जी की एक नीती का अनुसरण करके इस देश में एक बहुत बड़ा उन्होंने क्रांतिकारी कदम उठा लिया जब शास्त्री जी प्रधान मंत्री बने थे तो भारत देश में अमरीका से गेहूं आयात होता था लाल रंका बहुत ही घटिया क्वालिटी का गेहूं भारत वासी खाते थे अमरीका के साथ भारत सरकार ने एक समझोता किया था पी एल 480 ये अमेरिका का एक कानून है पी एल का माने पब्लिक लॉओ पब्लिक लॉओ 480 वो एक एगरिमेंट था उसके तहट अमेरिका से गेहूं भारत में आता था शास्त्री जी ने प्रधानमंत्री बनते ही वो गेहूं लेना बन किया था और उनका कहना था कि अमरीका से घटिया क्वालिटी का गेहूं खरीद कर खाना उससे अच्छा है भूखे मर जाना और जिस समय उन्होंने अमरीकी गेहूं खरीदना बन किया था उस समय भारत बहुत गंभीर परिस्थिती में फसा हुआ था पाकिस्तान से हमारा युद्ध चल रहा था और युद्ध के समय में आप जानते हैं अर्थव्यवस्था बहुत नाजुक दोर में होती है कोई भी बड़ा फैसला करने की हिम्मत सामन रूप से प्रधान मंतरियों में नहीं होती है लेकिन शास्त्री जी ने हिम्मत किया और युद्ध के दोरान अमरीका को कह दिया कि हमें आपका गेहू नहीं लेना है तो अमरीका ने थोड़ी धमकी दिया था कि अगर आप हमारा गेहू नहीं खाएंगे तो आप भूखे मर जाएंगे तो शास्त्री जी ने का ठीक है हमें भूके मरना आता है बनिस्बत की अपमान के साथ अमरीका का गेहूं खाना और उस समय जब गेहूं लेना बन किया तो भारत में गेहूं की कमी हो गई तो शास्त्री जी ने लाखों करोडों भारतवासियों को अपील किया कि सबताह में एक दिन वरत रखना शुरू कर दो और करोडों भारतवासियों ने उनकी इस अपील का स्वागत किया और कोटी-कोटी भारतवासियों ने वरत रखना शुरू कर दिया अभी भी इस देश में लाखों भारत्त वासी हैं जो सोमवार को खाना नहीं खाते क्योंकि शास्त्रीजी ने सोमवार को ये कसम दिलाई थे ये दो प्रधान मंत्री बहुत अच्छे हुएं इस देश में लेकिन दुर्भाग के दोनों का ये था कि किसी की भी सरकार पांच साल के लिए नहीं चले शास्त्री जी की सरकार पांच साल नहीं चल पाई मुरारजी देसाई की सरकार पांच साल नहीं चल पाई जो ये दोनों पांच साल चल गए होते तो आज ये कतल खानों का प्रशन हमारे सामने नहीं होता मुरारजी देशाई ने तै किया हुआ था कि वो तीन प्रशनों को हल करेंगे शराब बंदी का, कतल खानों का और भारत देश में गरीबी बेरोजगारी का लेकिन आप जानते हैं 22-23 महीने के बाद ही उनकी सरकार गिर गई शास्त्री जी की सरकार तो 18 महीने के बाद चली गई क्योंकि उनकी हत्या हो गई वो गए थे ताशकंद एक समझोता करने पाकिस्तान से दोस्ती का लेकिन वो जीवित वापस नहीं लोटे तो ये दो प्रधान मंत्रियों ने पूरी ईमानदारी के साथ इस देश में गандी जी के विचार को जीवित करने का और उसको क्रियान्वीत करने का प्रयास किया बाकि किसीने नहीं किया अपने को महात्मा गांदी का सबसे अच्छा शिष्र बताने वाले पंडित जवारलाल नहरू ने तो गांदी जी के सपनों का एक प्रतिशत हिस्सा भी इस देश में पूरा नहीं किया गांदी जी और पंडित जवारलाल नहरू के विचारों में बहुत मतवेद था लेकिन गांदी जी के ये महानता थी कि उन्होंने उस मत्वेद को कभी जनता के सामने नहीं लाया अगर जो लादिया होता तो पंडित नहरू प्रधान मंतरी कभी बन नहीं पाते इस देश 1937 का लिखा हुआ महात्मा गांदी का एक पत्र है पंडित जवारलाल नहरू के नाम उन्होंने कहा कि मेरे और तुमारे विचार इतने विपरीत है कि मैं कभी कभी चाहता हूँ कि जनता के सामने इनको खोल दूँ ताकि लोगों को पता चले कि नहरू क्या है और मैं क्या हूँ तो नहरू जी तुरंद गांदी जी के पास पहुँचे और कहने लगे बापू ये समय नहीं है उन विचारों को खोलने का अभी तो पहले आजादी लेनी है आजादी आजा उसके बाद ये सोचेंगे लेकिन आजादी आई उसके बाद वो विचार लोगों के सामने नहीं आए नहरू जी और गांदी जी में बहुत बड़े मतवेद थे उसमें एक मतवेद ये कतल खानों के प्रशन पर भी था दूसरा मतवेद अंग्रेजों के द्वारा बनाए गए नियम काइदे कानूनों पर था तीसरा मतवेद अंग्रेजों की प्रसाशनिक व्यवस्था पर था चौथा मतवेद भारत देश की गरीबी बिरोजगारी की जो प्यारी में और चालाकी में थोड़ा अंतर होता है होशियार होना बहुत अच्छा माना जाता है चालाक होना अच्छा नहीं माना जाता है चालाकी क्या करते थे जब ही देखा कि बापू नाराज हो रहे हैं अपने को विड्रो कर लेना क्योंकि उनको मालूम है कि बिना इनके आशीरवाद के मेरा कोई इस देश में न भविश है न वर्तमान है भूत कल तो ऐसा था नहीं कि जो देश के लायक वो कुछ हो पाते वर्तमान और भविश गांदी जी ने उनको बना दिया क्योंकि उनके उपर हाथ रख दिया बहुत सारे भारतवासी मानते हैं कि पंडित नहरू को गांदी जी ने आगे बढ़ाया ये बात आंशिक रूप से सच है लेकिन उससे बड़ा सच है कि पंडित जी की विचारधारा और गांदी जी की विचारधारा में जमीन आस्मान का फरक था आपके सामने अभी संदीब भाई ने जब ये बात कही पंडित नहरू ने एक लाहोर में भाशन दिया था एक कतल खाना खोला था अंग्रेजों की सरकार ने अंग्रेजों की सरकार ने भारत में 200 साल के साशन में साड़े 300 कतल खाने खोले थे सबसे पहला कतल खाना उन्होंने कलकता में खोला था रॉबर्ट क्लाइब नाम का एक अंग्रेज था 1757 में जब उसने कलकता को जीत लिया तथाकतित रूप से जीत लिया युद्द के मैदान में नहीं चाला की के साथ वो कहानी आप सब जानते है सिराज़ दौला उस समय बंगाल का राजा था और रॉबर्ट क्लाइब को लंदन से भेजा गया था कि सिराज़ दौला को पराजित करना है और बंगाल ने अपने राज़ ची स्थापना करनी अंग्रेज जी राज़ ची अब मुश्किल ये थी कि सिराज़ दौला के पास 18,000 सैनिक थे रॉबर्ट क्लाइब के पास मुश्किल से 300 सैनिक थे 300 सैनिक 18,000 का मुकाबला नहीं कर सकते ये रॉबर्ट कलाइब जानता था तो उसने क्या किया सिराजुत दौला की सेना में अपने कुछ एजेंट भेज दिये और उनसे कहा कि तुम पता करो कौन इसमे गद्दार है जो भारत से गुद्रोह कर सकता है सिराजुत दौला के एजेंटों ने पूरी आर्मी में घूम के पता कर लिया कि सिराजुत दौला का सेना पती ही है जो गद्दारी करने को तैयार है अब किसी राजा का सेना पती जब राजा से और राजे से गद्दारी करने को तैयार हो तो खतरनाक होता है मीर जाफर नाम का एक सेना पती हुआ करता था सिराज़ दौला का उसने इस्ट इंडिया कमपनी और रबर्ट कलाइब से एक समझोता कर लिया समझोता ये कि हम युद्ध लड़ेंगे लेकिन नकली असली युद्ध नहीं लड़ेंगे सिराज़ दौला को लगेगा कि ये असली युद्ध हो रहा है लेकिन हम नकली युद्ध लड़ेंगे और युद्ध शुरू होने के दस मिनट के बाद मैं माने मीर जाफर अपने सेनिकों के साथ रॉबर्ट कलाइब के सामने आत्म समर्पन कर दूँगा रॉबर्ट कलाइब उद्ध में जीतने की घोशना कर देगा बाद में हम दोनों मिलकर सिराज़ दौला को मारडा लेंगे और समझोते के मताबिक मीर जाफर को बंगाल का राजा बना दिया जाएगा तो प्लासी के मैदान में जो हम इतिहास में पढ़ते आए हैं कि बड़ा भारी युद्ध हुआ कोई युद्ध नहीं हुआ वहाँ नकली युद्ध हुआ बीस मिनट में फैसला हो गया भारत की ओर से लड़ने वाले सिराज़ दौला की सेना का सेना पती अंग्रेजों से जाकर मिल गया बीस मिनट में अंग्रेजों ने घोशना कर दी कि हम युद्ध जीत गए और बाद में वो सारे सैनिक जो भारत के थे लेकिन अंग्रेजों से मिल गए उन्होंने जाकर सिराज़ दौला की हत्या कर दी मीर जाफर को बंगाल का राजा बना दिया बाद में रॉबर्ट कलाइब ने मीर जाफर की हत्या कर दी मीर कासिम को राजा बना दिया बाद में मीर कासिम की हत्या कर दी और रॉबर्ट कलाइब बंगाल का राजा बन गया बंगाल का राजा बनने के बाद उस जमाने में मशीन से नहीं काटी जाती थी गाए उस जमाने में हाथ से काटी जाती थी तो आप कल्पना करिये एक कसाई एक दिन में दस घंटे काम करें तो तीन चार से briS by गाए नहीं काट सकता और उस कतल खाने में गाय का मास उत्पन होके अंग्रेजों के सैनिकों को उपलब्द कराया जाता था बंगाल में कलकत्ता में उस समय अंग्रेजों के लगबग पचास हजार सैनिकों की सेना के प्रमुख अधिकारी रहते थे पूरे भारत में अंग्रेजों की कुल आर्वी पचा सजा थी उनके प्रमुक अधिकारी सब कलकत्ता में रहते थे क्योंकि कलकत्ता उस समय भारत की रासधानी थी तो इन सब प्रमुक अधिकारीों को गाय का मास चाहिए उनके साथ जो सेना रहती थी उसको भी गाय का मास शाहिए इसके लिए ये पहला कतल खाना खोला गया था बाद में क्या हुआ धीरे धीरे अंग्रेजों की सेना के हर इस्थान के सेनिकों को गाय के मास की मांग होने लगी तो अंग्रेजों ने जहां-जहां भी सेना थी वहीं-वहीं कतल खानेख खुलवा दिये अगर आप भारत के कतल खानों का इतिहास ध्यान से समझें तो जहां-जहां भी कैंटोनमेंट है मिलेटरी कैंट है वहां सब जगें कतल खाने है उधारन के लिए पूरवी भारत में सबसे बड़ा मिलेटरी केंट है कलकत्ता में सबसे बड़ा कतल खाना कलकत्ता में उसके बाद पूरवी भारत में ही एक दूसरा बड़ा केंट है बैरकपुर में दूसरा बहुत बड़ा कतल खाना बैरकपुर में तीसरा है पटना में तो कतल खाना पटना में ऐसे ही अगर उत्तर भारत में जाएं तो बहुत बड़ा मिलिटरी केंट है मेरट में और बहुत बड़ा कतल खाना है मेरट में ऐसे ही अगर और थोड़ा आगे बढ़ें तो बहुत बड़ा military can't है रोड़की में हरिदवार के पास कतल खाना है रोड़की में अंग्रेजों ने जहां भी अपनी आर्मी को रखा उन एरिया को military cantonment के नाम से घोशित किया और हर उस जगे एक कतल खाना होना कमपल सरी कर दिया एक तो ये किया एक और बहुत दुरभाद के पूर्ण दूसरा काम किया इन अंग्रेजों ने इस देश में जहां भी अंग्रेजों की आर्मी रहेगी वहाँ एक कतल खाना रहेगा और कम से कम एक वैश्या घर होगा ये भी उन्होंने नियम बना है कम से कम एक वैश्या घर होगा चकला घर होगा जिसको रेड लाइट एरिया आज की सब बिभाशा में हम कहते हैं अगर आप ध्यान देंगे तो जहां भी मिलिटरी केंट हैं सब जगे रेड लाइट एरिया है मुंबई में अंग्रेजों की आर्मी रहती थी बहुत बड़ा रेड लाइट एरिया मुंबई में कलकत्ता में अंग्रेजों की आर्मी रहती थी बहुत बड़ा रेड लाइट एरिया कलकत्ता में मेरट में अंग्रेजों की आर्मी बहुत बड़ा रेड लाइट एरिया मेरट में और अंग्रेजों का तर्क क्या था वो ये कहते हैं कि हमारे सैनिक महिनों महिनों अपने घरों से दूर लंदन से आकर यहां रहते हैं उनको अपनी शारीरिक भूक मिटाने के लिए इसकी जरूरत है इसलिए वैश्या वरती को और्गनाइज लेवल पर ट्रेड के रूप में इस्टेबलिश कर दिया मैंने हिंदुस्तान के इस वैश्या वरती के इतिहास पर थोड़ा काम शुरू किया है पिछले कुछ वर्षों से कि आखिरकार ये और्गनाइज लेवल पर प्रोस्टिटूशन कब से आया इस देश में क्योंकि हम इतिहास में पढ़ते हैं तो गणिकाएं हुआ करती थी कोई वैश्या नहीं होती थी इस देश में गणिका में और वैश्या में जमीन आस्मान का अंतर होता है गणिका कौन होती है जो ईश्वर के लिए नत्य करती है और ईश्वर के ध्यान में ही मगन रहती है किसी आदमी के लिए नत्य नहीं करती है परिवार के लिए नहीं करती है किसी भक्त के लिए नहीं, ईश्वर के लिए करती है तो गणिकाएं तो बहुत थी इस देश में, वैश्या ही नहीं हुआ करती थी वैश्याओं को और्गनाईस तरीके से हिंदुस्तान में लाकर इस्थापित करने का काम अंग्रेजों ने किया एक तो कतल खाने खुलवा गए, दूसरे वैश्यागर खुलवा गए गांदी जी को इन दोनों से ही नफरत थी और गांदी जी बार बार अपने व्याख्यानों में, बार बार कहते थे कि एक दिन के लिए मैं भी भारत का राजा अगर बन गया एक दिन के लिए तो कलम की नौक से ये सब काम एक दिन में कर दो पहला काम कतल खाने बन करा दो दूसरे काम ये वहश्यागर बन करा दो तीसरे काम भारत में शराब बन दी करा दो चौते काम ऐसे लिस्ट बना रखी थी उनोंने लेकिन उस लिस्ट में शुरू में ये तीन काम थे कतल खाने बंद करना सबसे पहला दूसरा वेशियागर बंद करना तीसरा ये जो जगे जगे अंग्रेजों ने शुरू किया था तमाशा शराब का और जगे जगे पब्लिकली शराब पीना और लोगों के सामने उसका डिमोंस्ट्रेशन करना ये बंद करा लेकिन दुर्भा कि इस देश का ये रहा कि गांदी जी की एक भी इक्षा पूरी नहीं हुई अंग्रेज गए उन्होंने जो कतल खाने खोले थे वो अंग्रेजों के जाने के बाद और बढ़े अंग्रेज गए उन्होंने जितने वैशिया घर खोले थे इस देश में अंग्रेजों के जाने के बाद और बढ़े अंग्रेज गए तो जितनी शराब छोड़ कर गए थे उससे ज़्यादा शराब इस देश में बढ़ी और अंग्रेजों से ज़्यादा बेहूदगी तरीके से भारत की सरकार ने शराब को बढ़ाबा दिया गांदी जी की एक भी इक्षा पूरी नहीं हुई है पता नहीं उनकी आत्मा को शान्ती मिली होगी या नहीं मिली हो बहुत लोग कहते हैं कि मरने वाले की आत्मा को शान्ती तब मिलती है जब उसकी इक्षा पूरी होती है यहां तो एक भी इक्षा पूरी होती हुई नहीं दिखाई देती लेकिन हर साल इस देश में दो अक्टूबर मनाया जाता है हर साल इस देश में दो अक्टूबर आता है सरकारी अधिकारी प्रधान मंतरी से लेकर राश्रुपती राश्रुपती से लेकर राज्यपाल, मुख्य मंतुरी, तमाम मंतुरी गांदी जी की समाधी पर जाते हैं, कुछ फूल चढ़ाते हैं टीवी चैनलों पर हम उनकी अच्छी अच्छी बाते सुनते हैं बापु जी को याद रखना चाहिए, बापु जी के सपनों को कभी भूला नहीं चाहिए लेकिन बापु जी के सपनों को जिंदा करने के लिए कोई कुछ नहीं करता है अभी थोड़े दिन पहले हमने एक तमाशा देखा इस देश में महात्मा गांदी का दांडी सत्याग्रह का 75 वर्ष गाठ मनाये गया गांदी सत्याग्रह दांडी सत्याग्रह दांडी सत्याग्रह का 75 वर्ष गाठ 1930 में महात्मा गांदी ने डांडी सत्याग्रह किया था अंग्रेजों की सरकार के नमक के टेक्स कानून को वापस कराने के लिए उस सत्याग्रे में गांदीजी सावरमती आश्रम से निकले थे अपने 78 कारिकरताओं के साथ और जब समुद्र के किनारे पहुँचे डांडी पर तो एक कोटी से जादा लोग उनके पीछे थे और उन्होंने नमक कानून तोड़ा था अंग्रेजों की सरकार ने भारत के नमक पर टेक्स लगा दिया था अंग्रेजी नमक को टेक्स फ्री कर दिया था इस काले कानून के खिलाफ गांदीजी निकले थे और संकल प्लेकर निकले थे कि जब तक अंग्रेज भारत से नहीं चले जाते मैं सावर मती आश्रम में वापस नहीं आऊंगा उनकी पत्नी के द्वारा पूछने पर श्रीमती कस्तूरबा जी ने पूछा कि आप ये क्या कह रहे हैं अंग्रेज अभी जाने वाले हैं क्या तो गांदी जी ने और खराब शब्दों में कहा कि मैं कुत्ते की मौत मरना पसंद करूँगा पक्षियों की मौत मरना पसंद करूँगा लेकिन सावर मती आश्रम में वापस नहीं आऊंगा जब तक अंग्रेज भारत से नहीं जाते और वो निकल पड़े डांडी सत्यागरे सफल हुआ अंग्रेजों ने नमक का टेक्स वापस लिया लेकिन देश नहीं छोड़ा तो गांदी जी सावर मती नहीं गए और पैदल भटकते भटकते वरधा आ गए वरधा में एक कुटिया बना लिया और वही पर एक आश्रम इस्थाफित कर दिया सो भागे से आज मैं उसी आश्रम में रहता हूँ गांदी जी के सपनों में ये जो सबसे पहला काम था पशूओं का कतल रुकना कारण क्या उसका गांदी जी को एक बार पूछा गया था कि आप पशूओं को क्यों बचाना चाहते हैं बहुत सुन्दर उत्तर दिया कि ताकि मैं जिन्दा रह सको उत्तर बहुत सुन्दर है उनको जब पूछा गया कि आप पशूओं को क्यों बचाना चाहते हैं तो उन्होंने का मैं जिन्दा रह सकूँ इसके लिए पशुओं को बचाना चाहता हूँ और उसको और आगे उन्होंने बोला उन्होंने कहा कि मैं पशुओं को बचा कर उनके उपर कोई अहसान नहीं कर रहा हूँ मैं मेरे उपर एहसान कर रहा हूँ कि ये पशु जिंदा रहेंगे तो मैं जिंदा रहूँगा एक बार ऐसी तरह से उनको और प्रशन पूछा गया कि आप पशुओं की जीव दया की प्रेम की करुणा की इतनी सब बातें क्यों करते हैं तो उन्होंने का मैं सनातनी हिंदू हूँ इसलिए किसी ने पूछा आप तो सामप्रदाइक्ता कर रहे हैं उन्होंने का अगर किसी को कहना है तो कहे मैं सनातनी हिंदू हूँ और तीन बार बोला इस बात को कि मैं सनातनी हिंदू हूँ जिसको जो समझना है समझे तो पूछने वाला जानता नहीं था ये सनातनी हिंदू क्या होता है तो गांदी जी को पूछ लिया ये सनातनी हिंदू की परिभाशा क्या है तो उनका सनातनी हिंदू का मतलब होता है जो पुनर जनम में विश्वास करता है मैं पुनर जनम में मानता हूँ और इसलिए मैं चाहता हूँ कि पश्वों की रक्षा होनी चाहिए बात वही पर खतम हो गई मैंने इस गांदी जी के स्टेटमेंट पर बहुत सोचा कि उन्होंने कहा क्या और इसका मतलब क्या है कई बार क्या होता है ना बड़े लोग महान लोग between the lines बहुत कुछ कह जाते है इसमें गांदी जी ने बहुत कुछ कह दिया है पहले तो मेरे समझ में नहीं आता था ये बात अब समझ में आये गांदी जी ने कहा कि मैं सनातनी हिंदू हूँ सनातनी हिंदू कौन होता है जो पुनर जनम में मानता है इसका माने पूरा भारत वर्ष सनातनी हिंदू है क्योंकि सारे भारतवासी पुनर जनम में मानते है भारत में एक भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो पुनर जनम नहीं मानता हो मैं हिंदुस्तान में पूरफ से पश्यम उत्तर से दक्षन इतना यात्रा कर चुका हूँ कि लगबग तीन बार भारत की परिक्रमा के बराबर और मैंने अलग अलग जातियों के अलग अलग धर्मों के लोगों से एक ही प्रश्न कई बार पूछा है गांदि जी को समझने के लिए पुनर्जनम में मानते हो हाँ मानते हो हम तो है लकिन हमारी मानते हैं हम तो मानते है बायبل में नहीं है एक बार में है एक बहुत बड़े मौलाना अब्दुलवहीद खान से बात कर रहा था लखनो में मैंने का आप पुनरजनिम में मानते हैं हां मानता तो हूँ लेकिन कुराण शरीफ में कहीं नहीं है तो मैंने का अब इसमें संकट है अगर आप कुरान शरीफ को मानते है कुरान शरीफ पुनरजनम को नहीं मानती है तो आप पुनरजनम में कैसे मानते है तो उसने का देखो यार भारतियता जाती नहीं है अब इतनी बड़ी बात भारतियता जाती नहीं है भले हम मजहब बदल लें संपुर्दाय बदल लें भारतियता नहीं जाती फिर एक बार मैंने उनसे पूछा कि आपके संपुर्दाय में मजहब में ऐसे कितने लोग हैं जो पुनरजनम मानते हैं उन्होंने का शायद 90 प्रतिशत होंगे मैंने का आप गारंटी से कहते हैं उसने का शायद 95 परसंट होंगे फिर तीसरी बार कहा तो 99 परसंट भी हो सकते हैं मैंने पूछा कैसे तुर्ण का हम कोई अरव देश से आए हुए थोड़ी है हम तो यहीं के हैं हजारों साल हमारे पुर्खे तुमारे ही जैसे थे किसी एक समय विशेश में किसी गलत काम के कारण या गलत प्रभाव के कारण हमने मजह बदल लिया तो भारतियता थोड़ी चली गई है फिर मैंने कहा मुझे ऐसे कुछ लोगों से मुला दो जो भारतिय मुसल्मान है आजकल एक शब्द चल गया है ना अमेरिकन इंडियन है न तो मैंने का चलो भारतिय मुसल्मान है उनसे मिलवा दो उन्होंने मुझे इतने सारे लोगों से मिलवाया है उनके घरों में मैं गया हूँ उनकी शादी व्याह की पद्धितियों को मैंने देखा है नामकरण की पध्धितियों को देखा है उनके त्योहारों की रीत रिवाजों को देखा है कहीं से नहीं लगता है कि वो अभारतिय हो गए ज़्यादा से ज़्यादा दिखाई देता है कि उनका नाम बदल गया है और पूजा करने की पद्धिती बदल गई है तो क्या पूजा करने की पद्धिती तो हम सनातनी हिंदूं में भी त्विशिष्ट है कोई मंदिर को मानता है कोई नहीं मानता है कोई दुरगा को मानता है कोई हनुमान जी को मानता है कोई किसी को मानता ही नहीं है कहता है कि देवी देवता होते नहीं है मूर्ती कुछ होते है तो पूजा की पद्दिती तो हम में भी बदली हुई है उन में भी बदली हुई है तो क्या भारतियता तो नहीं गई है मैंने एक उन से प्रशन पूछा खान साब से कि अच्छा ये बताईए कतल खानों पर आपका क्या विचार है उन्होंने का वो ही जो महात्मा गांदी का है कतल खाने बंदोने चाहिए मैंने पूछा क्यों बंदोने चाहिए तो उन्होंने कहा कि इसलिए कि हम जिंदा रह सके मैंने का आप गांदी जी को अनकुरन कर रहे हैं या इमानदारी से कर रहे हैं उन्होंने का मुझे भी समझ में आता है कि पशु जिंदा हैं तो हम जिंदा हैं हमारी वकाद तो इन पशुओं से हैं अगर ये चले गए तो हम तो नहीं रहने वाले हैं फिर उनसे मैंने एक विशिष्ट बात पूछे जिसको पूछने की हिम्मत कम लोगों में होती है मैंने उनसे कहा आपने कभी गाय का मास खाया उसने कहा यार एक बार खाया था तो मेरी माने बहुत पिटाई किया था मैंने पूछा किसे क्यूं उन्होंने का हमारे घर में सक्त पाबंदी है आज भी हम गाए काम मास नहीं खाते है मैं पूछा अगर गलती से आ गया तो बहुत सारा मास आता है उसमें गाए का आ गया तो तो उन्होंने का पता चल जाए तो बरतन को उठाके घर के बाहर ठेक देते उस बरतन को भी काम में नहीं लेते तो मैंने का फिर ये गाय की हत्या क्यों हो रही है उन्होंने का ये तो अंग्रेजों की साजिश है जो आज तक गाय की हत्या हो रही उस दिन मेरी आँखें खुल गई और आँखें खुली तो इतनी खुली कि अब सब कुछ दिखाई दे रहा है इस पश्ट इस घटना के पहले मैं मानता था कि भारत के बहुत सारे मुसल्म भाई हैं जो गाय का कतल कर रहे हैं लेकिन इस घटना के बाद मेरी आँखें खुली और मैंने खोजना शुरू किया तो पता चला भारत में सबसे ज़्यादा गाय का कतल भारत की सरकार कर रही है मुसल्मान नहीं कर रहे हैं और इस देश में ऐसे कई मुसलिम समाज हैं जिनको मैं जानता हूँ जो गाय को वैसे ही पालते हैं से आप पालते आप कभी आईए गुजरात में कच्छ नाम का एक जिला है कच्छ जिले में एक नहीं सेक्डों मुसल्मान नहीं हजारों हैं जो गाये पालन करते हैं गाये का दूद बेचते हैं दूद में से दही बनाते हैं दही से मक्खन निकालते हैं मक्खन से घी बनाते है और बेचते हैं आप राजिस्थान में आएए बीकानेर, जैसलमेर बाडमेर ये तीनों जिलों में एक नहीं हजारों मुसल्मान हैं जो गाए पालते हैं गाए का दूद बेचते हैं दूद मैसे मक्षन बनाते हैं फिर गी बनाते हैं और धंदा करते हैं राजिस्थान का एक लाका है अलवर, मेवाद छेतर कहते हैं पूरा मेवाद छेतर जो है ना मुसलिम समाज के भाईयों से डॉमिनेटेड है वहाँ एक नहीं सैक्रों मुसलिम भाईय हैं जो गाए पालते हैं गाए का दूद पीते हैं गाए के दूद से दही बनाके वैसा ही घी और बिजनिस करते हैं मुसल्मान गाए नहीं काटते हैं ये बहुत बड़ा भ्रहम है जो हम हिंदुस्तानियों के बीच में फैलाया अंग्रेजों ने और ये भ्रहम फैलाया था अंग्रेजों की रानी ने जिसको हम दुर्भागे से विक्टोरिया कहते रहे हैं उसने एक चिठ्थी लिखा था अठारे सो चौरानवे में अंग्रेजों का एक अधिकारी हिंदुस्तान में था उसका नाम था लैंस डाउन गवर्नर था इस देश में उसको एक चिठ्थी लिखा विक्टोरिया ने चिठ्थी लिखा कि देखो हम भारत में जितने कतल खाने चलाते हैं उनमें सबसे ज़्यादा गाए कटती है ये भारत के हिंदुओं को पसंद नहीं है क्योंकि ये उनकी अधिस्टात्तुरी है माने हम उसको पूजनिय मानते हैं मातर समान मानते हैं हिंदुओं को पसंद नहीं है और वास्तम में मुसल्मान भी नहीं पसंद करते गाए को मारना और उसको खाना गाए तो हमारे लिए काटी जाती है माने अंग्रेजों के लिए काटी जाती है अब भारत में हिंदुओं और मुसल्मान कभी एक हो गए और गाए बचाने में लग गए तो हमारी सरकार नहीं चलेगी भारत में इसलिए तुम एक काम करो कि जितने कटल खाने चल रहे हैं गाए काटने के लिए उन्हें मुसल्मानों की भरती कर दो और हिंदूओं को बताओ की गाय देखो मुसल्मान काट रहे हैं तो हिंदूओं की भरती नहीं मुसल्मानों की भरती कर दो हिंदूओं को बताओ कि गाय मुसल्मान काट रहे हैं कट हमारे लिए रही हैं काट रहे हैं मुसल्मान खाते नहीं हैं हम खा रहे हैं काट रहे हैं यह हिंदूओं को जब यह चल जाएगा ये दोनों एक दूसरे को लड़ मारेंगे और ये लड़ने लगेंगे तो हमारी गद्धी सुरक्षित रहेगी और हम भारत पर एक हजार वर्ष तक राज करेंगे ये विक्टोरिया की चिट्थी है लैंस डाउन को अठारे सो चौरानवे मैं लिखी गई इस चिट्थी से पकर मेरे समझ में आ गया कि पॉलिटिक्स क्या है इस देश में पॉलिटिक्स ये है कि गाए कटे अंग्रेजों के लिए और लड़ते रहें हिंदू मुसल्मान हम एक दूसरे को गाली देते रहें एक दूसरे की टांग खिचाई करते रहें और अंग्रेज मजा करते रहें इस तरह से अंग्रेजों ने वो एक जो पॉलिसी है ना बाटो और राज करो डिवाइड एंड रूल वो ये है तो इस डिवाइड एंड रूल में हम को फसाया गाए को कटवाया खाने बना दिये गांदी जी इनी की खिलाफत करते थे अंग्रेजों के जमाने में गांदी जी को बार बार लगता था कि ये कतल खाने बंद होने चुई और गांदी जी के पहले एक और बहुत महान व्यक्ती हुए इस देश में जिनको बहुत पीड़ा होती थी इन कतल खानों के चलने से उनका नाम था स्वामी दयानंद सरस्वती जिन्होंने आरे समाज की स्थापना किए उन्होंने तो अपने जीते जी एक फौज तयार कर दिया गोरक्षा के लिए स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक संगठन बना दिया जिसका नाम आरे समाज आज तक जीवित है सवासो वर्ष पुराना संगठन है कॉंग्रेस से भी पुराना संगठन कॉंग्रेस जो राजनेतिक दल है न उससे पहले का ये आरे समाज है इसका एक ही काम था गोरक्षा करना और इस आरे समाजी संगठन ने पूरे देश के नौजवानों को ऐसा चार्ज कर दिया था कि भारत के साथ लाख बत्ती सजार गाओं में हर जगे गोरक्षा समीती बन गई थी 1870 से ये शुरू हुआ और 1894 में आकर ये आंदोलन अपने सबसे उच्चितम शिखर पर था और 94 में जब ये आंदोलन उच्चितम शिखर पर था तो भारत के हिंदू, मुसल्मान, सिख, इसाई, जैन, पार्सी, बौध सम मिलकर गोरक्षा में लगे हुए थे और अंग्रेजों के सामने एक प्रशन खड़ा कर दिया था कि एक भी गाए कटेगी तो अंग्रेजों की खैर नहीं तो अंग्रेज घबरा गए थे इसी घबराहट में रानी ने चिट्थी लिखी थी 1894 में कि अगर इस आंदोलन को तोड़ना है हिंदू मुसल्मनों को लड़ाना है तो तुम ये काम करो कि सारे कतल खानों में मुसल्मनों की भरती करो और हिंदूों को बताओ कि गाए ये काट रहा है और जब ये खबर अंग्रेजों ने फैलाई उसके बाद इस देश में हिंदू मुसल्मानों के दंगे शुरू हो गए मैं आपको विनमरता पूर्व उक्टाना चाहताू हुग कि 1894 के पहले इस देश में एक भी हिंदू मुसलिम दंगा नहीं हुआ पहला हिंदू मुसलिम दंगा 1894 दिसंबर में हुआ रानी की इस चिट्टी के बाद और उसके बाद लाइन लग गई दंगों की फिर क्या हुआ आजादी का प्रशन पीछे आ गया गोरच्षा का प्रशन पीछे आ गया हिंदू मुसल्मानों का सामप्रदाइता का प्रशन सबसे आगे आगे और अंग्रे जोने हैं लगभग 60-70 साल तक इसी आग को जला कर रखा और इसमें समय समय पर गी डालते रहे वो कभी भी ये दोनों एक ना हो जाएं इसके लिए पूरी ताकत लगा कर अपने एजेंटों को उन्होंने भारत की बहुत सारी संस्थाओं में गुसा के बिठा दिया कि ये समाज एक ना हो जाए और इस तरह से बदस्तूर गाय कटती रही और हत्या होते होते करोडों की संख्या में पहुँच गई जब अंग्रेज गए 15 अगस्त 1947 को तो भारत के महात्मा गांदी जैसे कुछ क्रांतिवीर जो जीवित थे उन्होंने ये प्रशन उठाया कि हाँ और कहा कि अब अंग्रेज गए हैं जल्दी से गोहत्या बंद होनी चाहिए तो वो गोहत्या बंद होने के लिए भारत की संसद में प्रस्ताव आया और उस प्रस्ताव को लाने वाले एक बहुत अच्छे सांसद थे उनका नाम था महावीर त्यागी वो कई बार संसद सब में बने थे माने खासदार बने थे सोनीपत नाम का एक छेत्र है हर्याना में वहां से वो जीत कर आते थे और किसी राजकिय पक्ष के टिकट पर नहीं अकेले जीत कर आते थे महावीर त्यागी जी के बारे में कहा जाता है कि जब वो संसद में खड़े होकर भाशन दिया करते थे तो पंडित जवारला नहरू सारे काम छोड़कर उनका भाशन सुना करते थे क्योंकि वो सरकार की इतनी खिचाई करते थे तो उसका जबाब कैसे देना है संसद में ये नहरू जी के लिए मुश्किल हो जाता थे तो नहरू जी सब काम छोड़कर महावीर त्यागी जी का भाशन सुनते महावीर त्यागी जी ने सबसे पहले याद दिलाया कि देखो अंग्रेज अब चले गए हमारी सरकार आ गई अब गोहत्या बंद करने के लिए कानून बनाओ तो संसद में प्रस्ताव आया उस पर बहस हुई महावीर त्यागी जी ने बहुत बड़ा काम किया कि अंग्रेजों की ये जो राजनीत थी हिंदू मुसल्मानों को बांटने की गाए के प्रशन पर उसके सारे डॉकुमेंट्स पार्लिमेंट में उन्होंने डिस्रिब्यूट किये कि देखो असलियत ये है कोई मुसल्मान गाय का मास जादा नहीं खाता और कोई मुसल्मान गाय को कटवाना भी पसंद नहीं करता ये तो अंग्रेजों की चाल है हमको आपस में लड़ाने की और बढ़वाद करने की तो ये चाल को समझ कर मुसलिम खासदारों ने भी समर्थन किया कि हाँ गुरक्षा होनी चाहिए विद्यक आने का समय आया विद्यक के समय पर आप जानते है संसद का नियम ये है कि बहस जब पूरी हो जाती है तो वोट लिया जाता है कौन किस के समर्थन में है तो इस पर वोट का समय आया वोट के समय में एक दिन पहले ये तैय हो गया था कि भारत की संसद के मैक्सीमम MPs सबसे ज़्यादा खासदार गोरक्षा के समर्थन में है और मुश्किल से कुछ MPs जिनकी संख्या दस भी नहीं थी वो गोरक्षा के विरोध में है तो दस एक तरफ है बाकी एक तरफ है तो इसका माने प्रस्ताव पारित होना है अगले दिन जिस दिन ये वोट के लिए आया तो पंडित नहरू ने कहा कि मुझे कुछ कहना है वोट से पहले क्या कहना है जी पूरे संसद की निगाहे नहरू जी की तरफ नहरू जी ने कहा कि अगर गोरक्षा का प्रस्ताव पारित हुआ तो मैं इस्तीफा दे दूँगा ये बात मुझे इसलिए कहनी पड़ी के मेरे दोस्त संदीप ने नहरू जी का कोट किया है कई बार हमें धोका हो जाता है चहरा कुछ होता है असलियत कुछ होती है हमारे देश में अभी थोड़े दिन पहले से एक बहुत बड़ा मामला आया है सामने बहुत गंभीर मामला है वो अगर राजनीतिक लोग उसको थोड़ा बाजू में रखने तो भी देश के लिए बहुत गंभीर मामला है गंभीर मामला ये है कि रूस की खुफिया एजेंसी केजीबी के एक बहुत बड़े उस किताब में मित्रोखिन नाम का वो आफिसर है उसने लिखा है कि भारत में प्रधान मंत्रियों का मुखोटा कुछ होता है कारे कुछ होता है ये बात आपको समझ में आए इसलिए मैंने सुना है कि नहरू जी आजादी के पहले भाशन दे रहे हैं कि कतल खानों के सामने से गुजरता हूँ तो मुझे गिन आती है एक मिनट में खड़ा नहीं रह सकता चील का हुए मडराते है मेरी आत्मा मुझे कचोटती है प्रधान मंत्री बनने के बाद जब गोरक्षा का प्रस्ताव आता है और आजादी मिलते प्रधान मंत्री बनते इस्तीफा देने लगे अब उस जमाने में होता क्या था नहरू जी की धंकी के इस्तीफा दे दूँगा तो पुरी पारलिमेंट धिल गई महावीर त्यागी को छोड़ कर क्योंकि उनके ऊपर इसका कोई फर नहीं था क्योंकि वो कौंग्रेस के टिकट पर कभी चनके नहीं आते तो जो कौंग्रेस के टिकट पर चुनके आने वाले खासदार थे उनके लिए प्रश्न खड़ा हो गया नहरूजी स्तीफा दे देंगे सरकार चली जाएगी पता नहीं दुबारा जीत के आएंगे के नहीं आएंगे मंत्री मंडल में सिस्थान मिलेगा के नहीं मिलेगा ये होता है न अब तर आज भी होती है न तकलिफ अभी थोड़े दिन पहले एंड ये सरकार चलती थी श्री अटल विहारी वाजपे ने का इस्तिफा दे दूँगा देखा आपने कैसे तमाशा हुआ एक दिन ऐसा हुआ श्रीमति सोनिया गांदी ने कहा मैं प्रदान मंत्री नहीं बनूँगी आपने देखा कैसे तमाशा हुआ दिल्ली में ऐसे ऐसे खास दा बंदू तमंचा मैं अभी आत्मत्या कर लूँगा क्योंकि सोनिया गांदी हमारी वो प्रदान मंत्री नहीं बन रही है थोड़े दिन के बाद क्या हुआ वो वहाँ चले गए किसी ने आत्मत्या किया सोनिया गांदी प्रदान मंत्री नहीं बनी फिर भी किसी ने आत्मत्या किया क्या राजनीत में चहरे कुछ होते हैं मुखोटे कुछ होते हैं यतने सारे उधारण में आपको दे रहा हूँ एक ही बात समझाने के लिए मुखोटे कुछ होते हैं चहरे कुछ होते हैं बिल्कुल जरूरी नहीं है कि कोई बात जो कहदी है उन्होंने पब्लिकली उस पर वो टिकेंगे क्योंकि हिंदुस्तान की राजनीतिका यही सबसे बड़ा दुरुगुन है एक दिन बोलना अरे मुझे तो गलत कोट किया है अखवार वालोंने अखवार वाले सुना दें कि देखो तुमने बोला है हाँ हाँ बोला है तो तुमने गलत अर्थ निकाल लिया इसका अब कितने अर्थ होते हैं किसी शब्द के यह पॉलिटीशन से आप पूछे यह जो बीमारी है ना भारत में नहरू जी के समय से है आज की नहीं है मैं आपको यह समझाना चाहता हूँ और चूंकि यह बीमारी उस जमाने से है इसलिए गोरक्षा का कानून आज तक बना नहीं इस्तेश जब जब संसक में कोशिश हुई कुछ न कुछ अड़ंगा इसी तरह का एक और उधारन देता हूँ बहुत बड़ा जुलूस निकाला दिलील है गाय रक्षा होनी चाहिए कानून बनना चाहिए गांदी जी तो तब थे नहीं बिनोवा जी थे गांदी जी के शिश्य थे उनका आशिरवाद लेके बहुत बड़े बड़े साधू संति कठे हुए स्वामी करपात्री जी महराज जो शंकराचारे के इस्थिती वाले संत है वो उन्होंने लीडर्शिप लिया गोरक्षा होनी ही चाहिए लाखों साधू संति कठे हुए और उन्होंने कहा कि हम संसत को घेर लेंगे अगर सरकार गोरक्षा का कानून पारित नहीं करती सौभागी या दुर्भागी जो भी कहिए स्वामी करपात्री जी महराज के थोड़े दिन पहले के आशीरवाद से श्रीमती इंद्रा गांधी प्रधानमंत्री बन गई थी तो स्वामी करपात्री जी को लगता था कि इसको तो आशीरवाद मैंने दिया है अब ये कैसे मना करेगी मेरे काम को स्वामी जी को मालूम नहीं था चहरे कुछ होते हैं मुखटे कुछ होते है अच्छा बिनोबा जी ने भी आशीरवाद दिया था आपको मालूम है श्रीमती इंद्रा गांदी को इंद्रा गांदी जब प्रधान मंत्री बनी थी तो उनकी political position बहुत कमजोर थी उनके सामने जो टककर में थे ना वो बहुत powerful leader थे निजलिंग अप्पा बहुत powerful आद्मे थे पूरा दक्षुन भारत उनके समर्थन में खड़ा था और तय था कि ये प्राहिम मिनिस्टर बनींगे निजलिंग अप्पा को अडंगी लगा कर श्रीमती गांदी प्रधान मंत्री बनी थी तो बहुत सारे संतों से आशिरवाद लिया था तो करपात्री जी ने भी दे दिया बिनोबा जी ने भी दे दिया अप्रधान मंत्री बनते ही याद दिलाया बिनोबा जी ने वो काम करो ना मेरा वो हत्याबं करने के लिए कानून लाओ तो का बाबा अभी थोड़े दिन समालने तो दो तो बाबाने का कितना दिन लगेगा समालने में तो दिन बीटते गए और करपात्री जी महराज का धैरे चुक गया तो उन्होंने एक बहुत बड़ा जुलूस निकाल दिया सरकार को गेरना है संसत को कॉर्डन कर देना है कोई अंदर जाएगा नहीं कोई बाहर आएगा नहीं जब तक गोहत्या बंद नहीं होती आप जानते हैं क्या हुआ जिन करपात्री जी महराज के आशीरबाद से श्रीमती गांदी प्रधान मंत्री बनी थी उनी के ऊपर श्रीमती गांदी ने गोली चलवाई और एक नहीं सेकड़ो साधू उसमें मर गए लेकिन गोहत्या नहीं रुकी वो वैसे ही चले उसके बाद स्वामी करपात्री जी ने उनके शिश्य बताते हैं मैंने कभी उनसे सीधे बात नहीं की स्वामी करपात्री जी ने श्राप दे दिया और वो ये कहते हैं कि उसी श्राप का दुश परिणाम है कि जिस तरह से श्रीमती गांदी ने गोलियां चलवा कर मरवाया था गोरक्षा भक्तों को उसी तरह से श्रीमती गांदी मारी गई और ये अजीब संयोग है मैंने इस पर थोड़ा काम किया तो मुझे पता चला श्रीमती गांदी ने जिस दिन ये गोली चलवाई थी उस दिन गोपा अश्टमी थी भारत में गाय के पूजन का सबसे महतुपूर दिन है गोपा अश्टमी दीपावली के कुछ दिन बाद आता है और श्रीमती गांदी को जिस दिन गोली मारी गई वो दिन भी गोपा अश्टमी थी ये सब हुआ लेकिन गोहत्या नहीं रुकी बिनोवा भावे जिनोंने आशिरवाद दिया था श्रीमती गांदी को वो जीवन के अंतिम दिनों में डिप्रेशन में चले गए इतने डिप्रेशन में चले गए कि उन्होंने आत्मत्या कर ले खाना पीना छोड़ दिया जैन संतों की भाषा में कहूं तो संथारा ले लिया और कॉंसिचूशन की भाषा में कहूं तो आत्मत्या कर ले इतने डिप्रेशन में गए बिनोवा जी और बिनोबा जी बार बार एक प्रशन पूछते थे कि मैं कोई बहुत बड़ी मांग नहीं कर रहा हूँ एक छोटी सी मांग है कि गाय का कतल बंद करा दो कोई बहुत बड़ी मांग नहीं है संसद के सब सदस से मानते है मैजोरिटी संसद इसके साथ में है और उन्होंने कहा कि गाय का कतल बंद हो जाए तो ये देवनार कतल खाना बंद हो जाए जो मुंबई में चलता है जिसमें 26,000 जानवर आज रोज कट रहे हैं उस समय 11,000 कटते थे छोटा सा प्रशन था नहीं हुआ और वो वही छूट गया उसके बाद अभी थोड़े दिन पहले जब NDA सरकार आई तो बड़ी मुश्किल से एक बिल तैयार करके संसद में पेश किया गया कि गाय की हत्या तुरंत रुकनी चाहिए कानून तुरंत बनना चाहिए सवेरे बिल पेश किया गया शाम को वापस ले लिया श्रीमा नटल बिहरी वाजपई की सरकार ने सवेरे विधियक पेश किया सरकार की तरफ से शाम को वापस ले लिया ये कहते हुए कि इस पर बाद में बहस होगी मैं आपको ये सुना कर क्या कहना चाहता हूँ हिंदुस्तान में गाय का कतल बंद हो जाए ये हमारी सद इक्षा है लेकिन गाय का कतल चलता रहे उसके लिए कोई बहुत बड़ा शड़यंत है वो समझना जरूरी है हमारी तो सद इक्षा है कि गाय का कतल नहीं होना चाहिए लेकिन कोई बहुत बड़ा शड़ियंत्र है इस देश में जो गाय के कतल को लगातार चालू रखना चाहता है जब भी संसद में इस तरह की बहस होती है कुछ न कुछ इस तरह के सवाल खड़े हो जाते हैं एक दिन तो मैं खुद संसद की दर्शक दीरधा में था उस दिन बहस हो रही थी इसी गोरक्षा के प्रशन पर मैं गया था कि आज देखें संसद कौन किस समर्थन में है कौन किस पक्ष में सारे संसद एक बाजू में स्वर से बोल रहे हैं कि गोरक्षा होनी चाहिए मुस्लिम संसद जीम बनात वाला ने कहा कि अगर बिल पास होता है तो पहला वोट मेरा गोरक्षा के समर्थन में उनके साथ दूसरे मुस्लिम संसद खड़े हो गए हमारी आपती नहीं है आप कानून बनाएए अभी एक महिला खड़ी हो गई उसका नाम है शुश्री मम्ता बनर जी उसने कहा गाए का मास खाना मेरा मौली का दिकार है उसका क्या होगा गाए का मास खाना मेरा मौली का दिकार है उसका क्या होगा और मम्ता बनर जी ने सुप्रीम कोट के एक डिसीजन को कोट करके बोलना शुरू किया कि कोई कसाई गाए का कतल करता है ये उसका मौली का दिकार है उसका क्या होगा ये सुप्रीम कोट का जज्जमेंट है तो मामला कहां बिलकुल होते होते फिर फिसल गया इसी तरह से एक बार और हुआ हमारी संसद में सब तै हो गया कि गोरक्षा का बिल पास ही हो जाना चाहिए सब हो जाना चाहिए एक महा महिम भारत देश में राश्रपती पत का चुनाव लड़े हुए एक व्यक्ती जी जी स्वेल खड़े हो गए कि मैं गाय का मास खाता हूँ मेरा क्या होगा तो मैंने उनको एक खत लिखा था जिसका जवाब उन्होंने नहीं दिया मैंने का आप गाय का मास खाते खाते रहिए अपने घर में काट के ये कतल खाने तो बंद होने दीजिए आपको गाय का मास खाना है आप अपने घर में कतल कर ये काटिये उसे खाईए आप में हिम्मत है तो अपने घर में गाय को काटिये खाईए आपकी बीबी बच्चे भी आपको देखें उसको काटते हुए खाते हुए पडोसी भी देखें आपको काते हुए काटते हुए और अगली बार आप राश्रपती पद का चुनाव लड़ें तो सबको पता तो चले कि ऐसा व्यक्ति इस देश में राश्रपती बनना चाहता है जवाब नहीं दिया उसके बार क्योंकि इस तरक में क्या बुराई है आपको गाय का मास्ट खाना है ठीक है खाईए ना घर में कातिके खाईए ये कतल खाने क्यों चाहिए आपको ये तो आपके मास्की सप्लाई नहीं करते ये तो एक्सपोर्ट करते है सबका सब आप खाना है तो घर में कात के खाईए उसके बाद बंद हो जाती है सारी बहस पिछले आजादी के 58-69 सालों में संसद में चार बार गंभीरता से गोरकशा पर बहस हुई है प्रस्ताव पारित होने तक आया है वोट करने तक नौबत आई है लेकिन किसी न किसी कारण से वो अटकता गया है कभी पंडित नहरू के इस्तीफा देने की धमकी के कारण कभी हमारे देश में शुश्री मम्ता बनर जी जैसे इस खासदारों के ये कहने के कारण कि मैं गाय का मास खाती हूँ मेरे मौलिक अदिकार का क्या होगा कभी जी जी स्वेल के कारण और कभी सवेरे विद्यत पेश किया और शाम को बहस करेंगे दुबारा ये श्री अटल बिहारी वाजपई के बयान के कारण हर बार ये हुआ है मैंने इसको समझने की कोशिश की है कि आखिर गाय की रक्षा में ऐसा कौन सा प्रश्न है या जानवरों की रक्षा में ऐसा कौन सा प्रश्न है जो भारत की संसद इसको होने नहीं देना चाहती या भारत की संसब में ऐसे कुछ लोग है, मित्रो खिन के शब्दों में अगर कहें, जिनके चहरे कुछ है, मुखोटे कुछ है तो हम ढूनना शुरू करें हमारे नजदीक में ऐसे कितने politicians हैं, खासदार हैं आमदार हैं, जिनके चहरे कुछ हैं, मुखोटे कुछ हैं ढूने हम, कम से कम अपने बीच में खोजना तो शुरू करें ताकि ये गंबीर प्रशन आज नहीं कल हल हो सके, क्योंकि हल तो करना ही पड़ेगा इस प्रशन को, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसो, परसो नहीं तो नरसो, इस प्रशन को बहुत दिनों तक टाल के नहीं रखा जा सकता इसको ऐसे ही हल करना पड़ेगा जैसे कभी हमने कई गंभीर प्रशन हल किये, भारत पाकिस्तान के बटवारे का प्रशन था, बार बार टाल नहीं सकते थे तो हल किया, थोड़ा दर्द हुआ लेकिन हल हुआ, एक लाइन कीची गई कि वो पाकिस्तान है, ये भारत है, चीन के साथ हमारा गंभीर प्रशन हुआ, सीमा विवाद प कहें कि हम सनातनी हिंदू हैं, गांदी जी जब ये ताल ठोक के कहते हैं कि मैं तो सनातनी हिंदू हूँ, क्यों हूँ क्योंकि मैं पूर जनम में मानता हूँ, जरा इसको खोले, इसमें है क्या, दुनिया में भारतियता को छोड़कर ऐसी कोई दूसरी सब्विता नहीं है, जो पुनर जनम में मानती हो अभी आज की दुनिया में चार बड़ी सब्विताइं तो मौजूद हैं कम से कम और इतिहास में बहुत सारी सब्विताइं आकर चली गई हैं फिलहाल में चार मौजूद हैं एक है इसलामिक सब्विता एक है इसायत वाली सब्विता एक है जुडाइजम वाली सब्विता यहूदी इसम वाले और एक है हमारी भारतिय सब्विता चार तो पक्की हैं फिर भारतियता में बहुत सारी उप सब्विताएं हैं एक जैनिजम हैं एक बुद्दिजम हैं और बहुत सारे हैं ऐसे ही ईसायत में बहुत सारी उपसब्विताएं हैं ऐसे ही इसलाम में बहुत सारी उपसब्विताएं हैं ऐसे ही जुडाइजम में हैं भारत की सब्विता को छोड़कर इसलाम, ईसायत और यहुदी तीनों सब्विताओं में पुनर जनम नहीं माना जाता वो मानते हैं कि जनम एक बार होता है बार बार नहीं होता इसलिए उस सब्विता में जो भी कुछ करना है वो एक ही जनम में करना है क्योंकि आपको दुबारा जनम नहीं मिलेगा मेरे बहुत सारे मित्र हैं दोस्त हैं अमेरिका में रहते हैं यूरोप में रहते हैं पहले मेरे साथ पढ़ाई करते थे लेकिन भाग के चले गए अमेरिका यूरोप और वो कई बार मुझे कुतर करते रहते हैं वो कहते हैं यार देखो हमारा अमरीका तो बहुत अच्छा है अब वो हमारा अमरीका बोलते हैं हाँ लोयल्टी इतनी चेंज हो गई है कि हमारा अमरीका बहुत अच्छा है जनम भारत में लिया हवा यहां की खाई पानी यहां का पिया मिट्टी में यहां खेले भोजन यहां देके चले जाते हैं, भारत में बहुत गंदगी है, सड़क पे कुत्ते गुमते रहते हैं, गाय गुमती रहती है, भैस गुमती रहती है, और घर में छिपकली आ जाती है, मच्छर आ जाते है, यह कोई देश है रहने लाई, चलो हमारा अमरीका बहुत अच्छा है, हाँ, और जन्तिम संसकार कर देना किसी भी तरह से तो वहाँ प्लेन की टिकेट माता जी से बड़ी हो जाती है तो ऐसे कुछ लोग जो भारत में पैदा हुए अमरीका चले गए वो कभी-कभी मुझे कुतर्क करते है इस प्रशन पे भी कुतर्क करते है जब मैं उनसे कहता हूँ कि देखो भाया ये अमरीका की जो सब्विता है वो इसी से संचालित है यूरोप की सब्विता वो भी इसी से संचालित है थोड़ा बहुत इलाके में जुडाइजम है और इसलाम की तो अपनी सब्विता है ही इन मेंसे किसी में भी पुनर जनम नहीं है तो वो मुझे तरक पता है क्या देते हैं वो कहते हैं देखो अमरीका में हर चीज फास्ट हो जाती है तुमारे देश में कोई भी चीज नहीं होती 10 साल में नहीं होती, 15 साल में नहीं होती और हमारे हर चीज़ फास्ट है गाड़ी चलती है तो 240 किलो मीटर प्रति घंटे की रफ़तार से तुमारे यहां कलपना होती है क्या तो वो कहता जीवन बहुत अच्छा है तेज है बगएरा बगएरा तब मैं उनको धीमे से कहता हूँ तुम्हें मालूम है वहां का जीवन क्यों तेज है क्योंकि वहां पुनर जनम नहीं होता आप इसको गंभीरता से सोचिए जिस जीवन में पुनर जनम नहीं है वहां क्या होगा जो करना है इसी जनम में करना है तो जल्दी जल्दी करनी पड़ेगी कि नहीं दूसरा जनम तो है नहीं तो जो करेंगे जल्दी करेंगे तो जल्दी करने के लिए जो टेकनॉलजी बनेगी उसी में वो रहेंगे देखिए टेकनॉलजी जो बनती है किसी भी देश में वो मानने था कि हिसाब से बनती है एक पहिया है मान लीजे मून तो वो है बाकी उस पहिये को आप हवाई जाज में लगा लीजे चाहे मोटर कार में लगा लीजे चाहे स्कूटर में लगा लीजे या बेल गाडी में लगा लीजे है तो पहिया अब वहां क्या है जीवन एक ही बार है भार भार मिलता नहीं है जो करना है एक ही बार में करना है मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है जर्मन है वो थोड़े दिन पहले आया था भारत दिल्ली में हम लोग बैठे बात कर रहे थे तो बड़ी चिंता करने लगा यार भारत देश ने नुकुलियर बॉम बना लिया है तो मैंने का तुम को क्या परिशानी है बना लिया तो तुम को क्या परिशानी है अरे यार पाकिस्तान ने भी बना लिया मैंने का क्या तुम की तुमारी प्राबलम क्या है जर्मनी ने भी तो बना लिया है फ्रांस ने भी तो बना रखा है Britain ने भी तो बना रखा उसने का problem यही है कि इन में से किसी ने भी अगर गिरा दिया तो मैं तो मरने वाला हूँ तो मैंने का so what मरने वाले हो तो फिर पैदा हो जाना उसने का मैं नहीं मानता ना पुनर जनम होता है कि यह होना चाही है कि रुकि शानती से उने इसी जनम में सब कुछ भोगना है जाहे एड्स हो जाए चाहे डाइबिटीज हो जाए चाहे कुछ हो जाए भोग नहीं छोड़ना है क्योंकि अगला जनम नहीं है यह तो है यूरोप और अमेरिका अब भारत में देखो एक बार मैं एक गाओं में गया ये सची घटना सुनाता हूं आपको बस्तर नाम का एक जिला है 36 गड़ में वहां मैं एक गाओं में गया तो वहां के सरपंच को मैंने कहा कि मेरा नाम राजीव दिख्षित है मैं आपके गाओं के किसानों से बात करना चाहता हूं कहले लगे क्या बात करना चाहते है मैंने का भारत देश में बहुत सारी तकलीफ हैं इन विश्यों पर बात करना चाहता हूं तो उनका उससे क्या होगा तो मैंने का अगर आपको ये समझ में आया तो तकलीफ हैं दूर करने के लिए आप प्रयास करेंगे, मैं भी प्रयास करूँगा तो उसने का तकलीफ हैं दूर होने से क्या होगा तो मैंने का आपको दोड़ा सुख मिलेगा, शान्ती मिलेगी तो उसने का वो तो अभी भी है मेरे पास शुक और शानती दोनों है आप क्यों परेशान है मैं तो अभी भी सुक और शानती सही हूँ परेशान तो आप है जो हजार किलो मीटर यहां चलके आगए मेरे गाओं मैं मुझे तो कोई परेशानी में ये है भारतियता फिर मैंने पूछा आप सच में सुख और शांती में उसने का हाँ मैंने पूछा ये जो इतनी समस्याएं है गरीबी, बेरोजगारी, भुकमरी, इनका क्या तो उसने का अगले जनम में हल करूँगा जरूरी है कि सब इसी जनम में करूँ मेरी एक आजी थी वो अभी स्वर्गवासी हो गई वो मुझे रोज यही कहती तो इतना भाग भाग क्यों करता है आज इस गाउं में, कल इस गाउं में तो मैंने का जल्दी भारत की समस्या हलो नहीं चाहिए तो उसने का इसी जनम में, अगले जनम में हो जाएगी क्यों चिंता करता है इतनी यह जो brain है ना यह जो mindset है यह पुनर जनम में से निकलता है मानि पुनर जनम में रहने वाले लोग और मानने वाले लोगों को किसी चीज़ की जल्दी नहीं है इसलिए गोहत्या भी अगले जनम में रुख जाएगी यही सोचकर हमारे खासदार वहां बैठे उनको जल्दी नहीं है अगले जनम में हो जाएगी क्या फरक पड़ता है यह तो हमारे मन की इस्थती तो यह है तो जहां सब्विता का प्रश्न आता है ना वहाँ पर सवाल इस तरह से होते हैं शुरू तो भारत की सब्विता दूसरे देशों की सब्विता से एक मामले में यह जो अलग है वो मूल यह है कि हम पुणर जनम मानते है वो नहीं मानतेhores आप ज़रा कलपना करिए कि जैसे याप पुणर जनम मानना शुरू करते हैं, तो आपकी दुनिया बिल्कुल बदल जाती है क्या होती है, पुरर जनम क्या होता है, कब होता है, कैसे होता है आत्मा कहां प्रवेश करती है, शरीर कैसे होता है, ये सारी थियोरीज आपके सामने खुलती है, तो उन थियोरीज इसको सपोर्ट करने के लिए हमारे पास अपने लोजिक है उनमें से एक लोजिक है कि देखो बाई पुनर जनम होता है कर्म के हिसाब से जनम मिलता है तो हमने कर्म की थियोडी को उसमें लगा दिया जिसको सभी मांते हैं इस देश में चाहे वो जैन हो या सनातनी हिंदू हो कर्म के सिद्धान को सब मांते कर्म अच्छा करो गए तो अगला जनम अच्छा मिलेगा खराब किया तो खराब मिलेगा अब ये तो थियोरी है कि हम छिपकली हो सकते हैं, चीटी हो सकते हैं, साफ हो सकते हैं, मेडक हो सकते हैं, मक्षी हो सकते हैं, मच्छा कुछ भी हो सकते हैं, 84 लाक किसम के जीवजन्तू हैं, उन में से कोई भी जनम हमें मिल सकता है, अगर कर्म अच्छे नहीं किये तो, अब इ इस मनश्य जनम में रहते हुए, कुछ ऐसे जीव जन्तों को मार डाला, क्या पता हम भी अगले जनम में वही बन गए और हमको किसी ने मार डाला, फिर कोई और बन गया तो उसने किसी को मार डाला, तो ये मारा मारी कब तक चलेगी, इसलिए अहिंसा का दर्शन हमने ले लिया कोई किसी को ना मारे, अब कोई किसी को ना मारे, ये अहिंसा का दर्शन निकला है पुनर जनम की फिलोसोफी में से, फिर इसमें हमारे देश में बड़े ग्यानी लोग आ गए, जैसे एक बहुत बड़े महान तपस्वी ग्यानी आ गए, जिनका नाम था महावीर स्वामी, तीर ठांकर हो गए, उन्होंने हमको ये ग्यान दे दिया, उनको ग्यान तो अद्भुत हो गया, केवल ग्यान जिसकी कल्पना है, उनका केवल ग्यान ये है, कि ये जो 84 लाख किसम के जीव जन्तू है, किसकी क्या भूमिका है, ये उनको मालूम है, और 14 वर्ष की उनकी जो तो ये सब क्या व्यवस्ता है ये उनको ग्यान हुआ है तो वो क्यवल ग्यान है तो वो बोल कर चले गए कि देखो भाई ये जीव प्रकरती बहुत व्यवस्तित तरीके से चल रही है इसको डिस्टर्ब मत करना क्योंकि इनके जिन्दा रहने से तुम जिन्दा हो तुरन का छोटे भी जीव को हानी नहीं पहुँचाना है चाहे वो देखा हुआ है या नहीं देखा हुआ है कई जीव ऐसे होते हैं जो हाग से दिखते हैं कई नहीं दिखते हैं तो जो नहीं दिखते हैं उनको भी हानी नहीं पहुचनी चाहिए, जो दिख रहे हैं उनको तो पहुचना ही नहीं चाहिए और फिर उन्होंने जीवों की शिरणिया बना दिया एक इंद्रिय जीव है, दो इंद्रिय जीव है, तीन इंद्रिय जीव है पंचे इंद्रिय हम आते हैं, ऐसे ऐसे बना दिया और उसके लिए उन्होंने पूरी फिलोसफी बना दिया कि इसको मारोगे तो ये पाप है इसको मारोगे तो ये पाप है वगरा वगरा निकला सब पुनर जनम मैंसे हैं तो हम चुकि पुनर जनम को मानते हैं पुनर जनम में 84 लाख योनिया हैं तरह तरह के जीव जनतु हैं हमारा जनम किसी भी योनिया हो जाए हमको भी कोई ऐसे ही मारे जैसे हमने किसी को मारा तो बैलन्स टूटेगा तो इसम से हम अहिंसा की तरफ बढ़ते चले गए और डीप और डीप और डीपर होते चले गए अहिंसा का एक स्थूल स्वरूप और अहिंसा का एक सुक्ष मश्वरूप दोनों इस देश में विक्सित होता चला गए इसलिए हमारे दिल में बहुत जादा चोट लगती है जब गाय हत्या की बात होती है पशु हत्या की बात होती है जीव हत्या की बात होती है हम विचलित हो जाते हैं क्योंकि हजारों साल की माननिता से हमने ये ग्रहन किया है हमारा विचलन इसके लिए होता है और इसी दुनिया में कुछ ऐसे भी लोग रहते हैं जो मार के खा जाते हैं उनको कोई विचलन नहीं है क्योंकि उनके आप पुनर जनम नहीं होता है और पुनर जनम नहीं होता है तो जीव हत्या करना कोई पाप नहीं है फिर उनको ये समझा दिया गया है कि आप जब पुनर जनम मानते नहीं है तो पूरी प्रकरती में जो भी कुछ है वो इसी जनम के लिए है तो खाओ, मौच करो, भोग करो खाओ, पीओ, मौच करो वो फिलोसफी आई वो सब प्रकरती के नाश पर आधारित है हमने जो कुछ बनाया साइन्स और टेकनोलजी में वो प्रकरती के सहयोग से और प्रकरती के संवक्षण पर आधारित है हम जब पुनर जनम में गए तो फिलोसफी कहां तक गई? फिलोसफी गई इशा वास्यम इदम सर्वं यतकिंच जगत्याम जगत्तेन त्यक्तेन भुंजी था मागरद है कस्सिद्धनम जो कुछ भी इस चराचर जगत में है वो सिर्फ तुमारे लिए नहीं है औरों के लिए भी है और तुमारा उस पर अधिकार उतना ही है जितना तुमारे लिए है सब कुछ तुमारा नहीं है आने वाली पीड़ी के लिए है इसलिए त्याग पूरवग भोग करो और पडोसी के लालच में मत फसो मागरद है कस्सिद्धनम तो हमने बना दिया उसको और यही फिलोसफी अलग अलग शब्दों में अलग अलग मुहावरों में अनेक अनेक संप्रदायों में आई मूल वो यह है इसलिए हम को दिल में चोट होती है और गांदी को भी चोट होती है कि गाय का कतल क्यों हो रहा है क्योंकि मैं कभी गाय बन गया तो मेरा भी होगा बहस का कतल क्यों हो रहा है क्योंकि मैं कभी बहस बन गया तो मेरा भी होगा और जब आप इस फिलोसफी में आगे जाते हैं तो टेक्नॉलोजी कैसी होगी टेक्नॉलोजी आप वही लाएंगे जो इसको संरक्षित रखे जो भी इसको disturb करे ऐसी कोई technology आपके काम की नहीं होगी तो हमने technology कैसी बनाई बैल गाडी का पहिया बनाया हवाई जाज का नहीं क्योंकि बैल गाडी का पहिया धीरे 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 rotate करता है और धीरे चलने वाली चीज जमीन पर pressure कम डालती है उससे जीवों की हत्या कम होती है इसलिए बैल गाड़ी का पैया बनाया इसलिए नहीं कि हम पिछडे हुए है पैया हमने जब बना लिया तो हवाई जाज का भी बना सकते थे पैया पैया होता है लेकिन हमने समझ भूच कर बैल गाड़ी को चुना है क्योंकि इसमें नियुनतम जीव हत्या होती है हम किसी से पिछडे हुए नहीं है बहुत सोच समझ कर हमने बैल गाड़ी को आप्शन में लिया है दूसरी तरफ यूरोप वाले हैं अमरीका वाले हैं उनकी समझ यही है कि जो करना इस जीवन में करना है बाद में जीवन नहीं है तो हर चीज तेज करनी है तो स्पीड के साथ करनी है हवाई जाज का पईया बना लिया अब हम कहां फस गए हैं उन्होंने जी हवाई जाज का पईया बना लिया इसलिए वो फॉरवर्ड है हमने बेल वाली का पईया बना लिया हम बेकवर्ड हैं, ये सबसे बड़ा हमारे मन में बैठा हुआ दुश्चक्र हैं। दुनिया में कोई फॉर्वर्ड बेकवर्ड नहीं होता है, अपनी अपनी माननिताओं के हिसाब से चीज़े तै होती हैं। हम जब ये कहते हैं ना अमरीका वाले फॉर्वर्ड हैं हम बेकवर्ड हैं तो हम कभी भूल जाते हैं, अभी थोड़े दिन पहले अमरीका में एक दुरगटना हुई, उनके यहां भी सुनामी आ गया, कैटरीना उसका नाम, और थोड़े दिन पहले आया रीटा, दो पानी के बड़े जलजले आये उनके हां, कैटरीना ने अमरीका के तीन राजियों का सफाया कर दिया, वो आपने सबने सुना हैं, तीन राजियों का सफाया हुआ, लाखों लोग बरबाद हुए, घर तूट गए, सब कुछ होगा, सड़क पे आ गए, फिर आपने ये भी सुना होग पांच दिन तक सरकार ने कुछ नहीं किया, लेकिन हम उसकी चर्चा नहीं करते हैं, हमारे यहां हो जाए तो उसके गाना गाने लगते हैं, अमरीका की सरकार ने पांच दिन तक लाखों लोगों की खबर सुद क्यों नहीं लिया, क्योंकि वो ब्लैक्स थे, काले लोग हैं, जिन राज्यों में ये कैटरी ना आया वहां की मैजॉरिटी पॉपूलेशन ब्लैक है तो जॉर्ज बुश को उनकी कोई चिंता नहीं है क्यों? प्रश्णी नहीं है पुनर जनम का चिंता क्यों होनी चाहिए? जिनकी हाँ पुनर जनम का प्रश्ण होगा ने उनको चिंता होगी कि अगली बार ब्लैक होके पैदा हो गए तो हमारे साथ भी कोई ये करेगा जॉर्ज बुश को चिंता ही नहीं है कि अगले साल ब्लैक भी हो सकते है वो कहता ये आखरी जीवन है जो करना इसी में करना है उसको चिंता नहीं है सारी दुनिया के अकवारों में लेख लिके गए और कहा गया कि अमरीका अपने को बहुत बड़ा 40 मा रुखा कहता है और जनहित का रखषक कहता है लेकिन अपनी जनता के साथ अमरीका का राश्रोपती क्या कर रहा है पांच दिन तक ना पुलिस भेजी ना सेना भेजी ना कुछ भेजा ना सामान भेजा लोग बिचारे ठिटूरते रहे सड़क पे मरते रहे और जानते हैं आगे क्या हुआ आगे ये हुआ कि जिन लोगों को भूकंप ने या तूफान ने प्रभावित किया है उन सब लोगों ने एक दूसरों को जम कर लूटा एक दूसरे की माताओं बेटियों के साथ जम कर बलातकार किये एक दूसरे की जेवें काटी है एक दूसरे के घरों में घुसके सामान लेके आ गए भयंकर लूट मार अमरीका में चलती रही साथ दिन तक फिर जॉर्ज बुश को समझ में आया कि लॉइन डॉर्डर की प्राबलम है तब उसने आर्मी बेजी वहाँ लेकिन आर्मी भी उसको कंट्रोल करने में तीन दिन और लगया माने दस दिन तक अमरीका में जम कर तांडब हुआ और जल जले से प्रभावित लोगों ने एक दूसरों को मारा एक दूसरे को लूटा एक दूसरे के साथ बलातकार किये घरों में आग लगाई सब कुछ हुआ ये है सब बिता अभी भारत की बात करता हूँ भारत में भी सुनामी आया था और हमारे भी टीन राज्योस से बुरी तरह से प्रभावित हुए थे और सुनामी के बाद हमारे मुमबई में तो पूर आ गया बाड़ आ गई और मुमबई के आजू-बाजू के करीब 400 साले 400 गाउं बुरी तरह से प्रभावित हुए थे इन दोनों ही दुर्गटनाओं में मैंने काम किया था सेवा के रूप में और हर जगे मैंने देखा कि भारत में जहां ये भयंकर आपत्ती आई है वहां एक भी भारतवासी ने दूसरे को नहीं लूटा किसी भी भारतवासी ने किसी की बहन के साथ बलातकार नहीं किया किसी भी भारतवासी ने किसी मा के साथ बत्तमीजी नहीं की सब ने एक दूसरे को मदद किया ये है सब्भिता क्यों? पुनर जनम होता है हाँ सारे देशवारे कट्थे होके पहुंच गए कि भाई इनकी मदद करो मदद करो आप मैंसे भी कुछ गए होंगे क्यों क्या मालूम अगले जनम में हमारे साथ ऐसा हो जातो ये जो पुनर जनम है ना ये बहुत कुछ कराता है अगर हम पुनर जनम से नहीं बने हों तो हम भी वैसा जिबहार करेंगे जैसे अमरीका में होता है तो पुनर जनम की ये फिलोसफी है जिसने हमको बांधा है एक साचे में हम वैसे ही रियक्ट करते हैं जैसी हमारी फिलोसफी है और साइन्स और टेक्नोलजी को वैसे ही आगे बढ़ते हैं जैसी हमारी फिलोसफी है अभी देखो साइन्स टेक्नोलजी पर मैं आता हूँ समझा रहा हूँ आपको मेरी माँ जाडू लगाती है बच्पन से मैं उसको देखता हूँ घर में जाडू लगाते हूँ तो एक बार मैंने मेरी माँ को पूछा ये जो जाडू है उसके आगे का हिस्सा ऐसे खुला हुआ है पीछे का बंद है क्यों? आगे पीछे एक जैसा क्यों नहीं? तो मेरी माँ ने समझाया देख ये आगे का हिस्सा खुला हुआ है इसलिए कि जाडू लगाऊं तो चीटी ना मर जाए उसके नीचे खोल के रखा है उसको तो इस्पेस है ना? चीटी को निकल के जाने के लिए एक सीख से दूसरे सीख के बीच में इस्पेस है तो वो निकल के चली जाए ये है टेकनोलजी हमने जाडू भी बनाई है तो ये ध्यान रखा है कि उसके नीचे चीटी ना मर जाए और भारत में एक तो सीख जाडू होती है और एक तो दूसरी जाडू होती है जो बहुत ही सौफ्ट होती है क्या करते हैं उसको फूल जाडू करते हैं उसको भी बनाते समय ध्यान रखा है कि अगर उसमें स्पेस नहीं हो तो जाडते समय चीटी जिन्दा जाए ये है हमारी टेकनोलजी अब यूरोप वालों ने क्या किया उन्होंने बनाया है एक मशीन हाँ जो खीच लेता है सबको अपने अंदर देखा है डस्ट खीचता है कहते तो उसको डस्ट क्लीनर है लेकिन वो डस्ट क्लीनर नहीं है डस्ट सकर है डस्ट को खीचता है और डस्ट के साथ चीटी को भी खीच लेता चीटे को भी खीच लेता कौकरोच को भी और सब को खलास करता है ये है टेकनॉलजी अब हम इसी में फसे रहें हम तो पिछड़े हैं जाड़ू बनाया है वो तो बहुत आगे हैं फॉर्वर्ड हैं क्योंकि उन्होंने डस्ट सकर बनाया है ये हमारी मूर्खता है कोई अगड़ा पिछड़ा नहीं होता दुनिया हर देश अपनी सब्टा और अपनी माननिता के हिसाब से आगे बढ़ता है हमारी सब्टा है पुनर जनम वाली इसलिए हम जो भी करेंगे उसो ध्यान में रखकर करेंगे हर जगे आप यही देखेंगे हिंदुस्तान में जो भी स्वदेशी टेक्नालोजी बनेगी आगे बढ़ेगी उसमें हर जगे आप यही पाएंगे अगर वो टेक्नालोजी किसी ऐसे व्यक्ति ने बनाई है जो खरा हिंदुस्तानी है अमरीका रिटर्न है तो कबाड़ा करेगा इस देश हाँ क्योंकि वहाँ जो देखके आया है ना कच्रा वो सब यहाँ चालू कर देगा क्या फाल तू काम करते हो जाडू लगाते हो डस सकर लेके आओ उसको थोड़ी देर बिजली लगाओ पूँ पूँ करो खींचलो सब अब उसमें कितनी चीटी मरे कितने मक्छी कितने मक्कर उसकी कोई चिन्ता नहीं क्योंकि उसको पुनर जिनम में मतलब रही है जो है वो इसी जिनम में है फिर हम क्या करें उसकी न saúde करकर के हमारे घर में लेके आएं फिर अपने को कहें हाँ हम बहुत smart हैं, हम तो बहुत forward हैं, हम तो बहुत intelligent हैं, हम से बड़ा मूर्ख कोई नहीं, बिना अपनी सब्धिता को समझे हुए, बिना अपनी संस्कृती को जाने हुए, दूसरों पर टिपणी करना और अपनों को उससे नीचे मान लेना, यही मुर्खता हैं, हम तो इसी में फसे हैं, तो जब भी ये बात खड़ी होती हैं वो गान्दी जी के सामने हो या आपके सामने, गाय कट रही है, बहस कट रही है, तो जो भारती अता के लोग हैं, जो पुनर जनम में मानते हैं, जो सनातनी हिंदू हैं, भले किसी भी संप्रदाई के हैं, उनके दिल में कसक उठती है, कि ये गाय क्यों कटती है, कर नहीं पाते हों वो अलग बात है कसक तो है दिल में और इतनी तीवर कसक है कि आप ज़रा खुल कर बात कर लो तो इतना फट पड़ते हैं कि गाय बचाने के लिए मुझे मेरी जान देनी पड़े तो मैं तयार हूं क्यों हाता है इतना तीवर हमें उद्वेग ये जो हमारे मंच पर थोड़ी देर पहले विलास भाई बैठे थे ना 74 साल की उमर में उनके मन में इतना उद्वेग क्यों है वो इसलिए है पुनर जनम की माननेता है और हम सब इस माननेता से बधे हुए हैं तो अब हमारे सामने प्रशन क्या है हमारे सामने प्रशन ये है कि जिस माननेता को हमने धारन किया है उसके अनुरूप अपने देश की कानून व्यवस्था होनी चाहिए या कानून व्यवस्था के अनुरूप हमारी माननिता होनी चाहिए यह प्रशन है सबसे बड़ा कतल खानों का बंद होना नहीं होना यह इस प्रशन से तैह होने वाला है हिंधुस्तान में कानून बने हैं काईदे बने हैं वो अंग्रेज बनाकर चले गए उन कानूनों के अनुसार गाय का कतल नहीं हो सकता लेकिन बुड़ी गाय का हो सकता है उसी कानून के अमसाल अंग्रेजों का बनाया हुआ कानून जब उन्होंने बहुत दबाव में आके तै किया और बाद में भारत सरकार ने इसको राज्यों के इस तर पर बनवाया केंद्र ने तो आज तक नहीं बनाया भारत में आप जानते हैं अठारे राज्य हैं जिन्होंने ये कानून बना दिया है उसमें महराश्ट भी एक है कि गाय का कतल तो नहीं करेंगे लेकिन अस्वस्थ गाय है तो कर लेंगे स्वस्थ का नहीं करेंगे अस्वस्थ का कर लेंगे तो स्वस्थ और अस्वस्थ होने के बीच में एक बहुत बारीक लाइन है एक डॉक्टर बैठता है कतल खाने के गेट पर जो यह सर्टिफिकेट देता है कि यह स्वस्थ है यह अस्वस्थ है उसके सर्टिफिकेट से तै होता है एक बार में देवनार कितल खाने में गया मेरी आँखों के सामने बहुत अच्छी अच्छी सुन्दर सुन्दर गाय एक दम स्वस्थ कटने के लिए गई और गेट पे डॉक्टर बैठा था मैंने का भाई कानून ये कहता है महाराश्र का कि गाय नहीं कटनी चाहिए उसने का कानून में ध्यान से पड़ो लिखा है कि बीमार गाय कटनी चाहिए मैंने देखा बात सही है स्वस्थ तो नहीं काट सकते अस्वस्थ तो काट सकते तो मैंने का कैसे मालून तुम को ये अस्वस्थ है उसने का मेरा स्रेटिफिकेट है तो मैंने का तुम अस्वस्थ कैसे बना सकते हो किसी गाय को उसने का बहुत आसान है किसी भी स्वस्थ गाय के पाऊं में डंडा मार दो लंगडा के चलने लगे अस्वस्थ हो गई किसी भी गाय की पूछ काट दो अस्वस्थ हो गई, कान काट दो अस्वस्थ हो गई, पांच दिन भूका रखो चल नहीं पाएगी, अस्वस्थ हो गई तो कटने के लिए जाएगी, कानून से जाएगी उसमें माननिता का प्रश्ण नहीं है, कानून का प्रश्ण तो इस समय भारत के 18 राज्यों में ये कानून है कि गोरक्षा के लिए लेकिन हर कानून में ये लगा हुआ है कई राज्यों में ये है कि बचला अगर 3 वरस से छोटा है तो नहीं कटेगा 3 वरस से एक दिन भी उपर है तो कटने को जा सकता है तो कानून बना दिये उन्होंने और हम हिंदुस्तानी जो देश चलाते हैं अंग्रेजियत की माननिता से इतने प्रेरित हैं कि इस तरह के कानूनों को सुधारते रहते हैं 58-69 साल से जडमूल से खतम नहीं करते अपनी माननिता के अनुसार कि गाए बीमार हो या स्वस्त तुमको क्या लेना देना तुमने पैदा नहीं किया तुम मारते कैसे हो उसको जिसने पैदा किया है वो तै करेगा कि इसको कब मरना है कब नहीं मरना है तुम कौन होते हो बीच में अरंगा लगाने वाले ये तो मानिता का प्रश्ण है कानून में नहीं आता तो अब इस देश में हमें ये तै करना है कि कानून का राच चलेगा कि मानिताओं का प्रश्ण ये है इस देश हमें तै करना है पुढारियों को तै नहीं करना है वो तो हमें और आपको उल्लू बना रहे हैं जैसे अंग्रेज बनाते थे धाई सो साल उन्होंने बनाया 58-69 साल हो गए ये काले अंग्रेज हमको उल्लू बना रहे हैं वो तो गोरे अंग्रेज थे ये काले अंग्रेज हैं सब के सब कोई अंतर थोड़ी है इनमे ऐसी ही बातें करते हैं जैसे अंग्रेज करते थे और कभी-कभी तो शर्म भी छोड़के बातें करते हैं अभी वरतमान प्रधान मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग 8 जुलाई सन 2005 को लंदन गए Oxford University में डिग्री लेने तो वहाँ भाशन दे दिया कि हमसे गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया भारत से आपको मालूम है यह भाशन दिया उन्होंने Oxford हमसे गलती हो गई जो हमने भगा दिया अंग्रेजों को तो अगर इसी को ही विशलेशन करना शुरू करें कि एक सरदार है मनमोहन सिंग जो कहते हैं कि अंग्रेजों को भगाना गलती हो गई एक सरदार था भगत सिंग जो अंग्रेजों को भगाए बिना चेन नहीं लूँगा इसका संकल पले को बैठा था एक सरदार मनमोहन सिंग जो अंग्रेजों को भगाने को गल्ती मानते हैं अंग्रेजी साशन को भारत को उपहार मानते हैं कि अंग्रेजी साशन बहुत अच्छा था जिसने हमको न्याय दिया, कानून दिया, सभिता दिया, सिक्षा दिया, टेक्नॉलिजी दिया, साइंस दिया ये सब अंग्रेजी साशन ने दिया और एक था सरदार उधम सिंग जो मानता था कि अंग्रेज सिवाए लुटे रे और कुछ करते नहीं लूट मार करने के अलावा तो ये प्रश्ण जो है ना, वो कानून का नहीं है, माननिताओं का प्रश्ण है अब मनमहन सिंग की माननिता है कि अंग्रेज बहुत अच्छे थे, तो अंग्रेजी कानून भी अच्छे है तो मनमहन सिंग तो अंग्रेजी कानूनों को ही आगे बढ़ाएंगे ना जिनकी माननिता है वो तो वही करने वाले है आपके माननिता है चीटी नहीं मरनी चाहिए तो आप जाडू लगाते समय ध्यान रखते हैं के नहीं रखते हैं उनकी माननिता है ही नहीं है तो वो ध्यान क्यों रखेंगे कतल खाने चलें नहीं क्या फरक पड़ता है तो ये माननिताओं का प्रश्म जब आता है इस देश में नीती बनी है पहले तो पॉलिसी फिर कानून कि भारत से जो मीट एक्सपोर्ट हो रहा है इसको डबल किया जाए अभी जितना हम जानवर काट के मास बेचते हैं इसकी मात्रा दो गुनी कर दी जाए यह पॉलिसी बनी है तो इसका अर्थ क्या हुआ यह है कहानी इसी पॉलिसी के तहट नार्पुर में एक नया कतल खाना कुलने जा रहा है और इसी पॉलिसी के तहट पंधरपुर में एक कतल खाना कुलने जा रहा है इसी पॉलिसी के तहट थोड़े दिन में तुल्जापुर में खुलेगा इसी पॉलिसी के तहट अक्कल कोट में खुलेगा फिर क्योंकि पॉलिसी तो माननिता से नहीं चलती ना वो कानून और नियाए से चलती है नियाए की परिभाशा वो नहीं जो हमारी माननिता वाली है नियाए की परिभाशा वो जिसको लॉ कहते है justice नहीं law अलग है justice अलग है तो इस policy के तहट भारत सरकार ने तै कर दिया है क्योंकि यह अंग्रेजियत की माननिता है ना तो उसी अंग्रेजियत की माननिता से अब सब कुछ संचाल ली तै है इस देश में कुछ बदला नहीं है अंग्रेज चले गए हैं अंग्रेजियत की सारी नीतियां चल रही है अंग्रेज चले गए है, अंग्रेजों के बनाए गए सारे कानून चल रहे है अंग्रेज चले गए है, अंग्रेजों का बनाए गया पाठिकरम इस देश में चल रहा है अंग्रेज लो लेकिन इस अंग्रेजियत को विदा करो हमने उल्टा किया है अंग्रेजों को विदा किया है अंग्रेजियत को नहीं छोड़ा तो अंग्रेजियत साशन तंत्र में भी है कानून में भी है सिक्षा में भी है हमारे देनिक जीवन के विवार में भी है उसी अंग्रेजियत ने भारत सरकार को प्रेरित कर रखा है जो भारत सरकार कहती है कि मीट एक्सपोर्ट डबल होना चाहिए अब तक हमारे देश में 72 लाख मीटरिक तन मास उत्पादन होता है सरकार चाहती है कि ये 140 लाख मीटरिक तन हो जाना चाहिए इसके लिए जितने पैसे की जरूरत है केंदर सरकार देने को तयार है और केंदर सरकार ने कहा है कि सारे कतल खाने खोलो सबसिडी हम देंगे और कतल खाना खोलने के लिए एक करोड रुपए तक की सबसिडी आराम से मिलती है और कई करोड रुपए का कर्ज बिना ब्याज के मिलता है अगर ये कानून का प्रश्ण नहीं होता अंग्रेजियत का प्रश्ण नहीं होता तो क्या होता माननिता का अगर प्रश्ण होता तो इस देश की माननिताओं के हिसाब से सजाया हुआ है और दूसरे का कोई हस्तक्षेप आप उसमें पसंद नहीं करते हैं तो अपने देश को अपनी माननिताओं के हिसाब से सजाईए दूसरे के अस्तक्षे उपको क्यों पसंद करें क्योंकि ये जो हमारा छोटा घर है इनी छोटे छोटे घरों से मिलकर देश बनता है जो बड़ा घर है ये तो नहीं चलने वाला कि घर हम हमारी माननिता के हिसाब से चलाएं और देश को विदेशी माननिताओं के हिसाब से चलाए या विदेशी नीतियों के हिसाब से चलाए ये तो नहीं चलने वाला और अगर ये चलेगा तो हर समय संगर्ष होगा ये कुछ इस तरह से होगा मैं आपको सरल सब्दों में समझाता हूँ घर आपने समारा है अपने हिसाब से कोई पडोसी आके कहे जी उड़त की डाल खाओ रोज तुवर की अच्छी नहीं होती और बेंगन का भरता खाओ ये बटाटा अच्छा नहीं होता और दूदी भोपले का ये करो ये अच्छा नहीं होता रोज आपको आखे सवेरी सवेरे भाशन दे कितने दिन सुनेंगे कहेंगे भाई तू जा तेरे घर में कर हमें क्या करना है वो हमते कर लेंगे तू कौन होता हम उड़त की डाल खाएं के तूर की डाल खाएं तू कॉन होता ये बताने वाला कि हम दूदी भोफले का रस पी है कि नई पी है होता कौन है तू, हमारे घर में हम तय करेंगे अगर हम अपने घर के लिए अधिकार पूरवक इतनी तीव बृता से कहते हैं तो देश के लिए क्यों नहीं कहते कि हमारे देश में क्या करना है वो हम तैय कर लेंगे या अंग्रेजियत की संसद कौन होती है या अंग्रेजियत के कानून चलाने वाले पुडारी कौन होते है देश हमारा है, समाज हमारा है हम ते करेंगे इस देश में क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए जितनी तीवरता से हम हमारे घर के लिए कहते हैं उतनी तीवरता से समाज के लिए कहें देश के लिए कहें तो इस समस्या का समाधान पांच मिनट में निकलता है उस दिन तक रखो जिस दिन तक उपयोग करना है नहीं है तो खतम करो उसको तो हमारी सरकार इस समय theory of utility में फसी हुई है और सरकार ही नहीं पुढ़ारी भी उसमें फसे हुई है तो तरक क्या देते हैं जी जो जानवर उपयोगी नहीं है उनका कतल क्यों नहीं कर देना चाहिए ये तरकाता है तो उनको पूछना चाहिए कि हमारी माननिता में तो ऐसा कहने का अधिकार किसी को नहीं है कि क्या उपयोगी है क्या उपयोगी नहीं है क्योंकि जिसने ये प्रकरती बनाई है वो कहे तो समझ में आता है कि ये उपियोगी है और ये उपियोगी नहीं है तुमने तो कुछ नहीं किया है इस प्रकरती में तुम कौन होते होते है करने वाले कि ये उपियोगी है या ये उपियोगी नहीं है और अगर यही प्रशन मान के चले कि गाय दूद नहीं देती तो उपियोगी नहीं है बैस दूद नहीं देती तो उपियोगी नहीं है इसलिए इनका कतल करो तो उनसे पूछो जो ये थियोरी देते है कि भाई थोड़े दिन के बाद तो तुमारी आई भी दूद नहीं देती तो पूछो ना वो भी उपियोगी नहीं है उसको भी कतल करो और थोड़े दिन के बाद तो तुमारे वडिल किसी काम के नहीं है वो भी उपियोगी नहीं है तो उनको भी कतल करो क्योंकि theory of utility तो बहुत खतरनाक है अगर आप ऐसे ही अपने जीवन को चलाएंगे क्या उपियोगी नहीं है तो थोड़े दिन के बाद तो आपके लिए कुछ भी उपियोगी नहीं होगी जो कतल खाना बनाने की मुहिम में लगे हुए हैं और मैं आपको बता दूं कि वो बहुत minority के लोग हैं जो कतल खाना बनाना चाहते हैं उसमें महापौर हो सकते हैं महापालिका के लोग हो सकते हैं लेकिन majority लोग हैं जो नहीं चाहते तो उनको अपनी ताकत दिखानी पड़ेगी अब हमारे देश में एक बहुत बड़े व्यक्ती हुए गोश्वामी तुलसी दास उन्होंने एक बहुत सुन्दर बात लिखी है विनय न मानहु जलद जड़ गए तीन दिन भीत बोले राम सकोप तब भयबिन होए न प्रीत बगवान राम समुद्र को विनय कर रहे हैं कि भाई रास्ता दे दो लंका में जाना है समुद्र कहता है नहीं दूँगा तुम प्रेम नहीं करने वाला तो वही फॉर्मूला हमें अपनाने की जरूरत है क्योंकि ये हमारी माननिता का सवाल है ये हमारी असमिता का सवाल है ये सिर्फ कानून व्यवस्था का सवाल नहीं है और मुझे बहुत खुशी हुई अभी जिस गाउं में जाके आया जिस बंजार समाज को भारत सरकार चोर और बेमन साबित करने में लगी है उनकी माननिता है कि हम कतल खाना बनने नहीं नहीं देंगे हमारी अस्मिता का प्रश्न उन्होंने कह दिया कुछ भी हो जाए हम नहीं बनने देंगे इसको और पूरे गाउं ने कहा है कोई एक व्यक्ति में नहीं कहा है तो अगर वो इतनी ताकत से खड़े हुए हैं तो हमें तो उनको सिर्फ सहकार भर देना है उनके साथ कंदे से कंदा मिला कर खड़े होना है और ये सिर्फ एक बनने कर रहे हैं कि भाही रास्ता दे दो लंका में जाना है जब तक आप डर नहीं दिखाओगे समुद्र को ये आप से प्रेम नहीं करने वाला तो वही फॉर्मूला हमें अपनाने की जरूरत है क्योंकि ये हमारी माननिता का सवाल है ये हमारी अस्मिता का सवाल है ये सिर्फ कानून व्यवस्था का सवाल नहीं है और मुझे बहुत खुशी हुई अभी जिस गाउं में जाके आया जिस बंजारे समाज को भारत सरकार चोर और बेईमन साबित करने में लगी है उनकी माननिता है कि हम कतल खाना बनने नहीं देंगे हमारी असमिता का प्रश्ण उन्हों ने कहे दिया कुछ भी हो जाए हम नहीं बनने देंगे इसको और पूरे गाउं ने कहा है कोई एक व्यक्ती ने नहीं कहा है तो अगर वो इतनी ताकत से खड़े हुए हैं तो हमें तो उनको सिर्फ सहकार भर देना है उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़े होना है और ये सिर्फ एक गाउं नहीं कह रहा है उसके आजू बाजू के ग्यारे गाउं कह रहा है कि हम ये कतल कहा हैं उन्होंने कह दिया कुछ भी हो जाए हम नहीं बनने देंगे इसको और पूरे गाउं ने कहा है कोई एक व्यक्ति नहीं कहा है तो अगर वो इतनी ताकत से खड़े हुए हैं तो हमें तो उनको सिर्फ सहकार भर देना है उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़े होना है और ये सिर्फ एक गाउं नहीं कह रहा है उसके आजू बाजू के 11 गाओं कह रहे हैं कि हम यह कतल खाना नहीं बनने देंगे तो यह 11 गाओं की ग्राम सभाएं थोड़े दिन में 100 हो सकती है पूरा कोरो, 16 पूर जिले की ग्राम सभाएं यह प्रस्ताव पारित कर सकती है कि नहीं होने देंगे तो आपकी भूमिका क्या है आपकी भूमिका ये है कि जिनों ने ये तै कर लिया है कि नहीं होने देंगे उनके साथ सहयोग करना है बस इतनी सी भूमिका है और जो जैसा सहयोग कर सके तन से कर सकें, तन से, मन से कर सकें मन से, धन से कर सकें, धन से जैसा भी सहयोग कर सकें करिये अपनी सीमा आप जानते हैं कि मैं कितना सहयोग कर सकता हूँ और उनकी सीमा आपकी सामने है आपको सहयोग करना है बस और वो इतने कन्विंस हैं इस बात से वो कहते हैं कि कोई लड़ाई हमें लड़नी पड़े हम पीछे हटने वाले नहीं फिर मैंने पूछा राजने तिक दबाव आया तो तो उन्हेंने का तो क्या आता रहता है वो तो हम पीछे नहीं हटने वाले उसमें भी अगर उन्होंने इतना ठाम निरने ले रखा है तो हमको तो थोड़ा सा ही निरने करना है कि इनके इस काम में सहयोग देना है लड़ाई तो वो लड़ रहे हैं हमें तो सहयोग करना है और आपका सहयोग उनके बहुत बड़े ताकत का काम करेगा तन से कर सकें, तन से, मन से कर सकें, मन से, धन से कर सकें, धन से जैसा भी सहयोग कर सकें करिए अपनी सीमा आप जानते हैं कि मैं कितना सहयोग कर सकता हूँ और उनकी सीमा आपकी सामने है आपको सहयोग करना है बस और वो इतने कन्विंस हैं इस बात से वो कहते हैं कि कोई लड़ाई हमें लड़नी पड़े हम पीछे हटने वाले नहीं कि इनके इस काम में सहयोग देना है लड़ाई तो वो लड़ रहे हैं हमें तो सहयोग करना है और आपका सहयोग उनके बहुत बड़े ताकत का काम करेगा इतनी ताकत उनको मिलेगी जिसकी कलपना आप नहीं कर सकते अब सहयोग कैसे करना है मान लीजे कल को वो कोई बहुत बड़ा कारिक्रम आयो जित करें धरने का, प्रदर्शन का, उपवास का, सत्याग्रे का तो आप उसमें शामिल हो जाएए वो कोई मेमोरेंडम देने के लिए यहां आएं तो आप भी उनके साथ चले जाएए उनको यह नही लगना चाहिए कि यह लड़ाई अकेले वो लड़ रहे हैं उनको यह लगना चाहिए कि पूरा समाज उनके साथ इस लड़ाई में शामिल है और भारत के लोगों में बहुत शक्ती है मैं आपको सच बता रहा हूँ इस देश के लोगों की इतनी बड़ी शक्ती है कि बड़े-बड़े एमपाईर इस देश ने हिला दिये श्रीमती गांदी के बारे में इस देश में एक जमाने में कहा जाता था कि उनकी सरकार को कोई हिला नहीं सकता इनी हिंदुस्तानियों ने उनको आस्मान से जमीन पिलाया है तो अभी तो ऐसी कोई सरकार नहीं है जो श्रीमती गांदी के बराबर की हो ताकत में हाँ इतनी हैसियत तो फिलाल किसी की नहीं देखती है इस देश में तो ये कौन होते हैं इनकी ताकत इतनी नहीं है जब श्रीमती गांदी की सरकार को हिंदुस्तानी लोग आस्मान से जमीन पिला सकते हैं और श्रीमती गांदी की जमानत जब्त करा सकते हैं तो ये हिंदुस्तानी कुछ भी कर सकते हैं बहुत ताकत है बस इनको ध्यान दिलाने वाला कोई चाहिए जैसे राम चंदर जी ने हनुमान जी को याद दिलाए था, तुमारी बहुत ताकत है तुम इस समुद्र को पार कर सकते हो, करके तो देखो एक बार और मारा चलांग और हनुमान जी पहुँच गे श्री लंका फिर राम ने का, तुमारी बड़ी ताकत है आग लगा सकते हो, लगा के तो देखो लगा दिया तो भारत के लोग हनुमान जी जैसे है जब आप बताओगे बहुत ताकत है तो वो खड़े हो जाएंगे फिर उनके सामने कोई नहीं टिकने वाला है मेरा ये कहना है ये सरकारें जो है ना वो हम से है हम सरकारों से नहीं है और हम सरकार चलाने के लिए गोट दे रहे हैं, नोट दे रहे हैं तो हमें अधिकार है सरकार को आदेश देने का निवेदन करने का नहीं आदेश देने का अधिकार है निवेदन तो हम तब करते थे जब अंग्रेजों की सरकार चलती थी इस देश में कि हम आपके पास एक मेमोरेंडम लेके आए हैं इसको जरा ध्यान दीजिए अभी तो आप बोलिए हम आदेश पत्र लेके आए हैं इसको करिए क्योंकि आपको वोट दिया है और नोट भी दे रहे हैं और सरकार हैं तो हमारी नौकर हैं हम तो मालिक हैं इस देश के क्योंकि वोटर इस देश का मालिक है टैक्सपेर इस देश का मालिक है आप सोलापूर महानेगर पालिका को टैक्स पे करते हैं अच्छा काम करने के लिए खराब काम करने के लिए नहीं हम सरकारें बनाते हैं अच्छे काम करने के लिए खराब काम करने के लिए नहीं और सोलापुर में लोग जो टैक्स पे कर रहे हैं 80 पृत तो पक्का है कि वो जीव दया प्रेमी हैं क्योंकि भारतिय अताकों मनने वाले हैं तो वो कहें इस बात को हम तो जीव दया में मनते हैं आपको हर साल टैक्स भरते हैं हमारे ٹیکس के पैसे से आप कतल खाना चलाएं ये तो अधिकार हमने आपको नहीं दिया है कुछ अच्छा काम करना हो तो करिये नहीं तो जाएए हम किसी दूसरे को लाएंगे आपके बंदोबा मजदूर नहीं है अच्छा काम कुछ करना है तो सडकें ठीक कर दीजे सोलापूर की पीने के पानी की ठीक से व्यवस्था कर दीजे स्कूल नहीं चलते हैं उनकी देखवाल कर लीजे बिजली नहीं मिल रही है उसको जरा देखिए इस तरह के कुछ काम कर दीज़े, सोलापूर की मिलें बंद हो रही है, उनके लिए कुछ कर लीज़े हमने आपको कतल खाना चलाने के लिए टैक्स नहीं दियाए और ये बात सोलापूर में ही बोलने की जरूरत नहीं है इस बात को भारत सरकार के इस तरह तक बोलना है कि हम आपको हर साल साथ लाख पचास हजार कोटी रुपई टैक्स में बरते हैं इसके लिए नहीं कि आप मीट एक्सपोर्ट बढ़ाएं इस देश का हम नहीं चाहते हैं कि भारत से मास का निरियात हो हम चाहते हैं कि भारत से दया प्रेम करुणा का निरियात हो जो हजारों साल से हमने किया हमारे भारतिय संस्कृति और सब्विता में जितने भी महान लोग आये हैं उन्होंने भारतिय सब्विता का निरियात किया है मास का निरियात नहीं किया है और सीधे सीधे प्रश्ण करने है कि महात्मा गांदी के दांडी मार्च की सत्याग्रे अगर जैनती आप मनाते हो तो किस मूँ से ये कतल खाने खुलवाते हो या तो ये पाखंड बंद करो गांदी जी का मार्च का सत्यागरे का जेंती मनाने का और सब को कहो कि हमने गांदी जी को दफन कर दिया है और या गांदी जी को मानते हो तो उनके जीवन की सबसे महत्तु की बात है कि कतल खाना कलम की एक नौक से बंदोना चाहिए उसका पालन करो या तो लोगों से कहो कि हमने गांदी जी को छोड़ दिया है तो हिंदुस्तान के सभी नोटों से गांदी जी की तस्वीर मिटाओ सभी दिगरी कॉलेज़, मेडिकल कॉलेज़, इंजिनिरिंग कॉलेज़ से गांदी जी की फोटो हटाओ सब हिंदुस्तान के ओफिसर्स के जो बड़े-बड़े कक्ष हैं वहां से गांदी जी को हटाओ हिंमत है तो करो और कहो सब को कि हमने तो गांदी जी को बुला दिया है हम नहीं मानते हैं उनको और अगर ये हिम्मत नहीं है तो कम से कम पाखंड तो मत करो ये तीखे प्रशन समाज में आने चाहिए और ये इसलिए कि हमारी सब्विता की लड़ाई है अस्मिता की लड़ाई है ये व्यक्तिकत नहीं है राजनितिक नहीं है ये सब्विता का प्रशन है ये माननिता का प्रशन है किसी भी राजनीत से बड़ा है और भारती एता में अगर मैं राजनीत को परिभाशित करूँ तो राजनीत के बारे में आप मन में एक छोटा सा कहीं कॉर्णर में बिठा दीजिए कि राजनीत सिर्फ टॉइलेट रूम जैसी है इससे ज़्यादा कुछ नहीं घर में टॉइलेट रूम होता है ना लेकिन पूरा घर टॉइलेट रूम नहीं हो सकता घर का एक छोटा सा कोना टॉइलेट रूम होता है जिसमें 10-15 मिनट हम बैठ सकते हैं इससे ज़्यादा नहीं राजनीत भी वहीं तक है क्योंकि उसके आगे तो बहुत कुछ है किचिन है, डाइनिंग रूम है, ड्रॉइंग रूम है, बैड रूम है वह महतु के हैं, टॉइलेट रूम नहीं है पंद्रे मिनट के लिए है बस तो राजनीत भी उतनी ही है इसको इससे ज़्यादा सर पे मत चढ़ाईए नहीं तो तकलीफ करेगी आपको राजनीत को हमने जरूरस से ज़्यादा सर पे चढ़ा लिया है और इतना चढ़ा लिया है कि हर छोटे बड़े काम में किसी ने किसी पुढ़ारी को पकड़ के लाते है हाँ, मंदर का उदगाटन वो पुढ़ारी करता है जो जिन्दगी भर बलातकार करता रहा है जिसने दूसरों के घर जलाए है दूसरों के घर में चोरियां लगाई है वो मंदर का उदगाटन कर रहा है राम कथा का उदगाटन वो पुढ़ारी करता है जो चरित्र में बिल्कुल रावर से भी गया दीता है करश्न कथा का उदगाटन वो पुढ़ारी करता है जो कंस से भी दस फिट नीचे है नहतिकता में और चले हमने सच में इनको सिर्प चड़ा रखा है हर छोटे बड़े काम में इनके आगे पीछे गूमते रहते आईए जी हमारे आउद गार कहा फस गए आप इनके चक्कर में इसलिए मैंने बहुत गंभीरता से सोच विचार कर कहा है पुढारी और पॉलिटिक्स माने टॉइलेट रूम घर की जरूरत है लेकिन पूरा घर वो नहीं है थोड़ा सा हिस्सा है उतना ही भर रखी है उसको उतना भर रखेंगे तो ये सीधे रहेंगे और एकदम चलते रहेंगे आपके कहने पर जो आपने सिर्पे बिठा लिया अगर पूरा घर टॉइलेट बना लिया तो क्या होने वाला घर चोड़के जाना पड़ेगा आपको इसलिए ज़्यादा इनको सिर्पे मत चढ़ाईए और ज़्यादा इनको इस तरह से तवज्यो मत दीजे हर समय उनके आगे पीछे मालाई लेके खड़े हो जाना हम जानते हैं कि चरित्र से बहुत घटिया है बेईमान है चोर है, लुच्चा है, लफंगा है लंपट है, फिर काई के लिए मालाई लेके खड़े हैं उसके सामने जब जानते हैं, नहीं जानते हैं तो बात लगे आपको मालूम है, सब कुछ खुला है आपके सामने उसका फिर इतना क्यों उसको तवज्यो देना थोड़ा स्वाभिमानी तो बनिए भारत के लोग तो स्वाभिमान के लिए गरदन कटा देते हैं, स्वाभिमान नहीं छोड़ते हैं, हमने इतना छोड़ दिया है तो जब आप थोड़े स्वाभिमान से आत्म संबान से खड़े होने लगेंगे तो ये पॉलिटीशन आपकी इज़त करने लगेंगे जब इनके सामने आप गुड़गलाते और रुणगलाते खड़े रहे हैं ये आपके सिर्प चड़के बैठेंगे इसलिए उनको उनकी जगए रहने दीजिए, आप अपनी जगए तलाशिए और इस समाज में इस प्रशन को, कतल खाने के प्रशन को भारत की सब्विता और अस्मिता का प्रशन बनाईए सिर्फ कतल खाना रोकने तक ये सिमित नहीं है ये लड़ाई बहुत बड़ी है गांदी जी जिसको लड़ना चाहते थे आजादी के बाद वो अधूरी है इसको पूरा करने का काम हमें करना है गांदी जी इस प्रशन को पूरी सब्विता के साथ जोड़ कर देखते थे वो कहते थे कि ये प्रशन अंग्रेजियत का है इससे कम नहीं है कुछ भी तो आज भी वही अंग्रेजियत का प्रशन हमारे सामने है इसमें जो छोटे छोटे प्रशन आएंगे उनका समाधान आप करिए जैसे थियोरी ओफ यूटिलिटी की बात मैंने कही बीमार हैं अपंग हैं लूले लंगले पशु हैं उनका क्या करना तो कहिए हम समा लेंगे आप क्यों चिंता कर रहा हैं उनकी हर एक पशु का मूत्र और उसका शेंड यही इकठा करें तो साल का लाख रुपए का इंकम है मैंने आप से कहा और इसको हम सिद्ध कर चुके हैं ऐसे ही नहीं कह रहा है फिर कोई लोग यह कहेंगे कतल खाना तो बन गया है 40 टका पूझी लग गई है बहुत बड़ी बिल्डिंग खड़ी हो गई है तो क्या बन गई है तो उसका दूसरा कोई उपयोग हो सकता है क्या उपयोग हो सकता है जहां कतल खाना हो सकता है वहां गोशाला भी हो सकती है मैं देखके आया हूँ बहुत अच्छा शेट बनाया है वहां कम से कम एक हजार गाय हम पाल सकते हैं और पूरे सोलापुर नगर को गाय का दूद पिलाएंगे हमारे वरधा शहर में ऐसा होता है गाय पालने वाले किसानों की एक सहकारी संस्था बनाई है वो रोज 56,000 लीटर दूद पिलाती है शहर के लोगों को तो ये वरधा में हो सकता है तो सोलापुर में हो सकता है तो हम वहां गाय पालेंगे दूद पिलाएंगे और अच्छे नसल की गाय का पिलाएंगे जो हम भूल गए हैं जैसे राठी नसल की एक गाय होती है राजस्थान में अदूद दूद देती है एक गाय 35 लीटर दूद देती है कोई सोच नहीं सकता हमने तो इतनी कलपना की है कि जरसी गाय 35 लीटर दूद देती है भारत की स्वदेशी राठी नसल की गाय 35 लीटर दूद देती और दूद अधुत है उसका जो पीते हैं वो जानते हैं उसके बारे तो ऐसी अच्छी अच्छी गाय लाके रखेंगे हजार दो हजार उनका जितना दूद होगा वो सोलापुर में बांटेंगे बच गया तो दही बनाएंगे दही से ताग बनाएंगे ताग दूसरों को देंगे और मक्षन हम निकालके उसका गी बनाएंगे घी यहां के मंदिरों में काम आएगा मनदिर तो बहुत है ना तुल्जा भवानी का मंदिर है अकल कोट का मंदिर है मंदिरों का शहर है यह तो आजू बाजू में इतने तीरतिस्तान है सब जगे गी काम आएगा और एक बहुत बड़ा काम हो राएगा वो ये मैं गाओं गाओं में घूमता हूँ शितकरी बांदों से कहता हूँ कि आप गाए रखते हो, हाँ रखते हैं तो उसको गरबादान कैसे कराते हो तो कहते हैं इंजेक्शन लगाते हैं सत्यानाश इंजेक्शन लगाके उसको गरबादान कराते है तो क्यों कराते हो तो वो मुझे एक मायूसी में बात कहते है राजी भाई, हमारे गाओं में बैल नहीं है सान नहीं है क्या करें तो चलो हम एक केंद्र बनाएं यहां पर जो अच्छे किसम के सान पालने का हो और सब गाओं में उपलब्द कराएं उसकी सेवा राठी नसल की गाय है तो राठी नसल का सान भी है धरपारकर नसल का है साहीवाल नसल का है बारत में 40 नसल के बहुत उत्तम किसम के सान है उनको यहां लाके रखेंगे जिसकी जरूरत हो वो गाओं में लेके जाए और उसकी गाय को या तो यहां छोड़ कर जाए सेवा उसको प्राकरतिक रूप से मिलेगी तो परिनाम क्या निकलेगा वो गाय की नसल सुधरती चली जाएगी आप जानते हैं यह इंजेक्शन लगा लगा के गाय को जो गर्वबती किया जाता है उससे नसल खराब होती है और तीन नसल के बाद तो गाय दूद देना भी नहीं संबह होता है तो इस नसल को वापस सुधर है तो प्रकरतिक तरीके से ही उसको गर्वाधान कराएं उसके लिए सान उपलब्द कराएं और यह इंजेक्शन देने वाले डॉक्टरों को पता नहीं मन में अंतरात्मा जगजोरती है के नहीं टाइम बे टाइम इंजेक्शन लगा दिया सोचो क्या होगा हलांकि वो डाक्टर मानते हैं कि हमने फिजियोलोजी पढ़ा है एनोटोमी पढ़ा है लेकिन इतने मूर्ख लोग हैं इनको अकल भी नहीं है समझ भी नहीं है कि उसी फिजियोलोजी और एनोटोमी के अधार पर मैं उनसे सवाल करता हूँ तुमको क्या मालूम टाइम आया है कि नहीं आया बताओ ना कैसे मालूम तुमको कोई यंत्र है तुमारे पास जो ये बता सके और बे टाइम इंजेक्शन तुमने लगा दिया तो क्या होने वाला है उस गाए का बहुत बड़ा पाप हो रहा है इस देश तो ये कम से कम पाप बंद हो इसके लिए एक हम केंदर खोल दें यहां पे और सौ दो सो पाँच सो अच्छे सान रखें जो गाउं गाउं उपलब्द हो और तीसरा बड़ा काम यहां बहुत सारी संस्थाए हैं जो जीव दया का काम करती हैं वो सब संस्थाएं मिलकर वहाँ एक अच्छा हॉस्पिटल चलाएं गाए के लिए, बैल के लिए, बच्छडे के लिए, भैंस के लिए, कुतों के लिए क्योंकि हॉस्पिटल की जरूरत है जैसे हमें जरूरत है उनको भी जरूरत है उनके एक्सिडेंट होते रहते हैं बिचारे लंगे पाउं घूमते रहते हैं कोई तो चाहिए जो उनकी सेवा करे सारवार करे तो एक अच्छा हॉस्पिटल हो सकता है पशू चिकितसाले हो सकता है और डॉक्टर भी अच्छे हैं जो वहाँ पर सेवा दे सकते है और सबसे बड़ा काम यह हो सकता है कि भारत के कश्टकार को शेतकरी को ट्रेनिंग देने का गाए को कैसे रखना अभी तो हम भूल गए जो शेतकरी उसको इंजेक्शन लगवा सकते हैं इसका माने तो वह भूल गए सब कुछ फिर गाली देते हैं गाए दूद नहीं देती देगी कैसे तुम गाए के मन मरजी से करो तो वह दूद दे तुमें तुम उसके मन के खिलाफ जाओगे कैसे देने वाली है तो इतना समझ अगर हमारी कम हो गई है तो इसका माने इस पे तो ट्रेनिंग कैम करने पढ़ेंगे किसानों के सेमिनार्स करने पढ़ेंगे सिंपोजियम्स करने पढ़ेंगे वर्कशॉप करनी पढ़ेंगी जिसमें उनको समझाया जाए कि भाई गाए का दूद क्या क्या तरीके से बढ़ सकता है मैंने एक छोटा एक्सपरिमेंट किया था एक गाए मैंने लिया था आज से 6-7 साल पहले जिसको कुछ भी दूद नहीं था और उसको एक ही काम किया प्राकर्तिक तरीके से उसको गर्बाधान शुरू किया वो गाए ने तीन पीड़ियां दिया और चौती पीड़ी अभी हमारे घर में है वो तेरे लीटर दूद देती है और चार पीड़ी पहले वो कोई कुछ दूद नहीं देती हैं सिर्फ एक ही काम किया और ऐसे कई छोटे छोटे काम है जैसे गाए को रोज सुबह जवारी का भाकरी और गेवू वेस खिला दो गुड़ खिला दो दूद कितना बढ़ता है बिना यूरिया बिना डिये पी का घास चारा खिलाओ दूद बहुत तेजी से बढ़ता है पानी उसको दिन में दो बार की जगे चार बार पिलाओ दूद बहुत तेजी से बढ़ता है ये छोटी छोटी बाते हैं ये बस बताने की है किसान इसको कर सकेंगे लेकिन बताने के लिए कोई केंदर तो चाहिए तो यहां चलाएंगे ना जहां कतल खाना कुलने वाला यहां केंदर चलाएंगे ये बेकार नहीं होने वाला फिर कहेंगे जी मशीन खरीद लिया है तो क्या बेच दो भंगार के बाओ खरीदने वाले हैं और किस से खरीदा है तुमने कहेंगे जी मशीन हम खरीद लाए है तो हमारे tax के पैसे की है ना या तुमारे गांट से लाए हो पूछो ना इनको मशीन तो हमने tax दिया उस पैसे से लाए हो हम कहते हैं बेच दो भंगार के बाँ तुम को ने तो परेशान होने वाले हमारा tax का पैसा है और कोई खरीदता नहीं तो हम खरीद लेंगे वापस क्योंकि मैं आपको एक जानकरी दूँ इंजिनिरिंग में कोई भी मशीन कभी भी बेकार नहीं होती उसको अस्वरूप बदल के आप उसको कोई भी दूसरे काम में ले सकते है अभी जो मशीन आई है वो काटने के लिए है इसके बलेड निकाल दो तो वही मशीन दूसरे काम करेगी कुछ बेकार नहीं होने वाला उस बलेड को आप बेचना हो तो बेच दो नहीं तो उस सभी दूसरे काम कर सकते हो जो पशू प्राकरतिक मौत मर रहे हैं उनकी चमड़ी उतारने में यही बलेड काम आएंगे तो मशीन बेकार नहीं है, बिल्डिंग बेकार नहीं है, दोनों काम में आएगा और नगर पालिका कहे कि जी इसका पैसा कौन देगा तो उनसे कहो कि किसके पैसे से बनी है पूछो ना, नगरपालिका कहां से पैसा लाई है कहेंगे केंदर सरकार की सबसिडी है, केंदर सरकार ने सबसिडी कहां से दिया है हमने इंकम टेक्स भरा है, उसमें से दिया है हमने सेल्स टेक्स भरा है, हमने सर्विस टेक्स दिया, उसमें से दिया कि अंद्र सरकार कहां से लाइए, उनके पास क्या पैसा, प्योड़ पहुटता है बारत वासी हैं जो हर साल टैक्स भरते हैं, उसमें से वो सबसबी देते हैं तो हमारा पैसा है, हम तरह कर रहे हैं कि इसको क्या करना है और अगर वो कहते हैं कि जी ये बिल्डिंग में हमने कहीं से कर्ज लेके बनाया है तो ठीक है बिल्डिंग हम खरीद लेंगे और मैं मानता हूँ कि सोलापूर में मेरे जैसे लोग अगर जोली फैला के भीक मांगने निकल जाएं तो इतना तो इकठा होई जाएगा जितना बिल्डिंग का चुका सके सोलापूर अभी इतना गरीब नहीं हो गया है इतने जीवदया प्रेमी तो इहां निकली आएंगे जो दद्दस रुपए भी दान करेंगे सो सो रुपए भी दान करेंगे तो बिल्डिंग का पूरा पैसा निकल आएगा इसलिए कोई चिंता की बात नहीं हम इन सब प्रश बचने है ये ठेकनולजी का सवाल नहीं है लो इन डौरडर का प्राप्लम नहीं है तो आप ही इसके लिए बहुत कुछ कर देंगे आदमी जो है न माननिता के लिए ही जीता है और वो जिंदा तभी तक रहता है जब तक उसकी माननिता जीवित है उसी दिन मर जाता है जिस द पिताओं का अध्यन करने के बाद अब मुझे लगता है कि भारत सच में महान है पहले मुझे लगता था ये लोग कहते हैं भारत महान है भारत महान है क्या महानता है इसमें महानता ये है कि हम पुनर जनम में मानते हैं और वहां से सब कुछ हमारा व्यवस्थित निकलता है और जनम वैसे तो शान्ती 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 ही निकलती है ये है हमारी माहनता ये हमारी माहनता है कि जब बिपत्ती आती है तकलीफ आती है तो सबसे ज़्यादा लोग एक दूसरे की मदद करते हैं एक दूसरे का बलातकार नहीं करते हैं दूसरे की चोरी नहीं करते मैं कहता हूँ एक आखरी बात और फिर खतम करता हूँ मेरा एक दोस्त है अमेरिका में रहता है थोड़े दिन पहले उसने मुझे इमेल किया कैलिफोर्निया के पास एक गाउं में रहता है कैलिफोर्निया स्टेट में रहता है एक गाउं में तो उसने मुझे इमेल किया और बोलता है राजी भाई मेरा घर जल गया तो मैंने का सो बाट जल गया तो जल गया क्या फरक पड़ता है उसने का नहीं नहीं मैं कुछ बताना चाहता हूं मैंने का बताओ उसने का जब मेरा घर जला तो सबसे पहले फाइर बिर्गेड आ गया और फाइर बिर्गेड ने आग बुजाई फिर तुरंत ही इंशुरेंस कंपनी वाले आ गए चेक लिख के देखे चले गए फिर पुलिस आ गई मेरे घर में F.I.R. नोट करके चले गए तो मैंने का फिर क्या है उसने का मेरा पडोसी नहीं आया मैंने का भाई तू अमरीका में रहता है भारत नहीं है यह अमरीका में घर जलता है तो सब कुछ आता है पडोसी नहीं आता और भारत में अगर घर जल गया तो कोई नहीं आएगा सबसे पहले पढ़ोसी आएगा फाइर ब्रिगेट वाले कहेंगे अभी पानी नहीं है टेंक में दो-तीन घंटे बाद पानी भरके आएंगे पुलिस कहेगी हमको फुरसत नहीं है यहां आओ और F.I.R कराओ सरकार कहेगी दो-तीन साल बाद इंशुरेंस का पेमेंट होगा कोई नहीं आएगा पढ़ोसी पहले आजाएगा यह तो सब्विता है इसी सब्विता को बचाने की लड़ाई है यह जो दूसरे देशों के पास नहीं है जोर्ज बुश और अमरीका इस से वन्चित है और हमारे पास यह है जो है अच्छा है तो बचा के रखना है और कहीं खराब हुआ है तो अच्छा बनाना है हमारी सब्विता में कहीं कुछ खराबियां आ गई है तो उसको अच्छा बनाना है और जो अच्छा है उसको संजो कर रखना है ये धेय है हमारा इसके लिए हम ये काम कर रहे हैं तो आप भी हम भी सम मिल के करें शायद हो जाए और ये होने में असंबब कुछ नहीं है यहां आपने मंच पे देखा था हमारे दो कारेकरता राचकुमार बरडिया और संदीव वैद ये अमरावती से आये हैं थोड़े दिन पहले इन्होंने वहाँ एक कतल खाना बंद कर आया और ऐसा ही अमरावती महानगर पालिका ने प्रस्ताव किया बिल्डिंग बनना चालू हो गया मशीनरी खरीद ली गई सारे कुतर्क जो यहाँ है वो वहाँ भी थे लेकिन वहाँ जब समाज इकठा हो गया और उन्होंने कहना शुरू कर दिया तो नगर महापालिका ने सरंडर कर दिया प्रस्ताव भी वापस हुआ मशीन भी चली गई बिल्डिंग भी वैसे तो अमरावती में हो सकता तो यहाँ भी हो सकता है दुनिया में कहीं भी कोई काम असंभव नहीं होता करने वालों का संकल्प कितना बड़ा है महत तो इस बात का है आप थोड़ा संकल्प ले लें गाउं के लोगों ने संकल्प ले लिया है ग्यारे गाउं वालों ने संकल्प ले लिया है और थोड़े दिन में 10-20 गाउं इसमें जुड़ जाने वाले हैं बस संकल्प बढ़ता चला जाएगा काम हो जाएगा अब इसमें टेक्निकली एक छोटा काम करने की जरूरत है कि महानगर पालिका में जो नगर सेवक हैं इनको एक एक को समझाने की आवश्यक्ता है हो सकता है बहुत सारे नगर सेवक इसी ब्रह्म में हो थियोरी ओफ यूटिलिटी कि बेकार है तो काट दो क्या फरक पड़ता है तो उनको ये बताने की जरूरत है हो सकता है वो समझ जाएं क्योंकि ये मन्या ही मानना चाहिए कि यहां जितने भी हैं वो सब बहुती समझदार होंगे उनकी समझ दूसरे तरह की हो सकती है तो अगर हम उनको ठीक कर पाए समझ के इस तर पर तो वो हमारे साथ आ जाएंगे क्योंकि हमारा उनसे कोई जगडा थोड़ी है हम तो सब्विता और माननिता की बात लेके जा रहा है व्यक्तिकत किसी से कोई जगडा नहीं है कोई कॉंग्रेस का है कोई बीजेपी का कोई राष्टवादी का है कोई शिवसेना का ठीक है जो जहां है रहे हमारा तो प्रश्ण उससे बढ़ा है बीजेपी से बढ़ा है कॉंग्रेस से बढ़ा है राष्टवादी से बड़ा, शिव से ना से बड़ा क्योंकि सब्वितामानिता का प्रश्ण है तो बड़े प्रश्ण हैं तो उसी बड़े फलक पे हमें हल करने तो ऐसी एक विंती मैं आपसे करने आया कि आप इस काम को बहुत महत्वपूर मान कर जीवन में बहुत उचे स्थान पर इसको दरजा दे कर थोड़ा प्रयास करें तो जरूर हो जाएगा आप जितने लोग यहां हैं रोज अगर एक घंटा भी इस काम में लगाएंगे तो मैं गारंटी देता हूँ यह काम हो जाएगा कुछ असंबव नहीं है बस एक बार आपको खड़े होने की बात है अब खड़े कैसे हों कभी नगर महा पालिका में बड़ी बैठक होगी तो आप सब लोग कम से कम उस दिन नगर पालिका के सामने उपवास करें सैकड़ों की संख्या में करें माताएं भी हों, बहने भी हों, पुरुष भी हों, बच्चे भी हों उसका नेतिक असर बहुत होता है बहुत होता है गांदी जी हमेशा इसका इसका इस्तेमाल करते रहे उसमें हम तो शुद्ध होते ही हैं सामने वाले पर असर बहुत होता है तो अगर नगर महापालिका में ऐसा कुछ होता है आपने किया कौन जाने उसी दिन नगर महापालिका में प्रस्ताव वापस हो जाए तो सॉल्व हो जाएगा प्रश्च ऐसे ही इन नगर सेवकों के घर घर जाकर उनको कन्विंस करना इस बात से वो भी बहुत आवश्क है उसके लिए ये अपने कारिकरताओं ने एक छोटी सीडी बनाई है वो आप सब को दिखा दीजे कि कतल खाने में होता क्या है अंदर एक बार कोई देख लेगा अंतर आत्मा हिल जाती है और नगर सेवकों के पत्नियों को और उनके बच्चों को पहले दिखा दीजे हाँ ये मैं अनुभव से कह रहा हूँ आप से किसी को अगर ठीक करना है ना तो उसकी पत्नियों और बच्चों के रास्ते से करिए बहुत आसानी से होता है सीधे कहेंगे तो बहुत अहिंकार में बात करें मनुष्य का जो सभाव है ना वो सांप जैसा होता है सांप आपने देखा है ना सड़क पे चलेगा ऐसे ऐसे बहुत तेड़ा मिला चलता है सीधे कभी नहीं चलता है जब घर में घुसता है बिल्कुल सीधे जाता है घर में ठेड़ा मिला नहीं चल सकता है क्योंकि उसकी बीबी को उसकी बहुत सारी पोल मालूम है बच्चों को सम मालूम है इसलिए बीबी बच्चों के सामने ठेड़ा नहीं रह सकता है एकदम सीधा है तो जहां वो सीधा है वहीं चोट करिये न तो उनके बच्चों को उनकी पत्तियों को आप दिखा दीजिए देखो कतल खाना कैसा होता है वो अपने पती को या अपने पिताजी को कन्विंस कर लेंगे आप लड़ाई जीत लेंगे कुछ मुश्किल नहीं है इसमें वो सब भारतिये हैं सब बिताव में उनके वही मन्वे है कि पुनर जनम होगा पूछलो नहीं तो जाके मानेंगे तो वो भी कि पुनर जनम होगा तो तुमको अगली बार गाये का जनम मिला और ऐसे ही कतल खाने में काटा तो तो आएंगे आपके साथ यह जरूर होगा कि उनके उवहाइं अपनी पार्टियों का थोड़ा प्रेशर आएगा क्योंकि पार्टियां बहत हैं इंकार में डूबी हुई है पार्टियों को ऐसा लगता है कि सारा देश वो ही चला रहा है वास्तविकता ये है कि देश अपनी गती से चल रहा है पार्टियों का उसमें कोई योगदान नहीं आप देखो ना इस देश में जनम होते हैं शादी होते हैं व्याह होते हैं मरण होते हैं पार्टियों की क्या भूमिका है उसमें है कुछ तो देश तो अपनी गती से चल रहा है पार्टियों को ये एहिंकार हो गया कि हम देश चला रहे हैं हाला कि वो देश को डुबो रहे हैं चला क्या रहे हैं 58-69 साल से हमने सब को देख लिया है एक ने खड़े में डाला दूसरा उसने उससे जादा खड़े में डाल दिया तो इनको ये एहिंकार है उस एंकार के तहट वो दवाव डालेंगे वो दवाव से आपको थोड़ा दोचार होना पड़ेगा उसमें ज़्यादा कुछ तकलीफ नहीं आने वाली आप अपने स्टेंड पर खड़े रहिए बस